चैंपियंस, आज बारी आ गई Permutation and Combination की। तो आज इस एक वीडियो में हम पूरा पीएनसी कवर कर मारेंगे। दो से ढाई घंटे के आसपास टाइम लग सकता है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि चैप्टर थोड़ा बड़ा है, टॉपिक थोड़े ज़्यादा है। तो चलो शुरू करते हैं पूरा Permutation Combination in just one video. जो नए बच्चे हैं सब्सक्राइब करके ही शुरू करें भैया, आज सेशन देखोगे तो आगे तो देखना ही चाहिए ना, देख छोड़ ही नहीं पाओगे, बता रहा हूं। तुम्हारा भाई पढ़ाता है तुम्हें यहाँ पे। यस, नॉक नॉक, कौन आया? भाई आया। तो my self Arvind Kalia sir, बच्चे प्यार से भाई बुलाते हैं, तो जो नए बच्चे हैं वो भी भाई कह के बात कर सकते हैं, because that is a way I see you all. God bless you बेटा। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, यहाँ पे आपको चीज़ें ऑर्गेनाइज मिल जाती हैं और कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें मिल जाती हैं जो यूट्यूब पर हम नहीं दे पाते कई बारी, जैसे कि सीबीटी मोड के टेस्ट एंड एटसेट्रा एटसेट्रा। तो इसे भी ज्वाइन करके रखिए, काम आता है। लो भैया फटाफट टॉपिक शुरू करेंगे क्योंकि आज टॉपिक थोड़ा बड़ा है, टाइम लग सकता है, कमर की पेटी बांध लीजिए, एनर्जी हाई कर लीजिए। यस, तो चलो स्ट्रेट अवे आज का टॉपिक शुरू करते हैं, Permutation Combination. सबसे पहले इस चैप्टर में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन, जो कि सबसे बेसिक पार्ट है इस चैप्टर का। बट यस, ये नहीं आया तो पूरे चैप्टर में कोई भी लॉजिक समझ नहीं आएगा। Then selection, then arrangement, then some special problems. Special problem बोले तो, uh, derangement problem, dictionary problem, exponent problem, etcetera etcetera, जो कि कुछ स्पेशल प्रॉब्लम्स में आती हैं। Then circular arrangement and then finally distribution of object. ये सारे टॉपिक आज इस सेशन में आपको एंड टू एंड करवा दिए जाएंगे। I can see all the hearts बेटा, लव you to Shera, Soham, Ashish, everybody, God bless you. तो चलो भैया स्ट्रेट अवे, एफपीएम होता क्या है? सबसे बेसिक पार्ट पर सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट। यार ये कहता है कि मान लो आप एक ना जॉब करना चाहते हैं, जॉब क्या होगा? जिसके तरीके पूछे जाएंगे उसे जॉब कहेंगे। और वो जॉब तब खत्म होता है अगर जॉब वन और जॉब टू को एक पर्टिकुलर ऑर्डर में खत्म किया जाए। Order is also very important. तो हम कहेंगे जॉब के होने के तरीके होंगे इन दोनों के वेज का प्रोडक्ट। हर एक बंदा सेम एग्जांपल लेता है, मैं भी इसका सेम एग्जांपल लूंगा क्योंकि ये ही सबसे बेसिक एग्जांपल है इस कंसेप्ट को बेसिक लेवल पे समझाने के लिए। ए से बी जाने के दो रास्ते हैं और बी से सी जाने पे तीन रास्ते हैं। तो बोला गया कि आपको ए से सी जाना है, find the total number of ways. तो जॉब क्या है? ए से सी जाना, जिसके तरीके पूछे जाएं वो आपकी जॉब होती है। तो मेरा जॉब है ए से सी जाना। तो हम क्या करेंगे यार, सीधा देखना मुश्किल है, जॉब को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ेंगे। मेरी जॉब तो खत्म होगी जब पहले मैं ए से बी जाऊंगा और फिर मैं बी से सी जाऊंगा। तो ये दो आ गए सब जॉब। भैया सब जॉब वन के करने के दो तरीके हैं, सब जॉब टू करने के तीन तरीके हैं। तो एफपीएम बस यही कहता है कि अगर आपका जॉब खत्म कब होता है, पहला सब जॉब फॉलोड बाय दूसरा सब जॉब। अगर ऐसा है ना तो जॉब के जो नंबर ऑफ वेज होते हैं वो इन दोनों का प्रोडक्ट होता है। दैट्स इट। और लॉजिक बहुत सिंपल है भैया, यहां पे एक एक के कोरस्पॉन्डिंग आगे तीन रास्ते, दूसरे के कोरस्पॉन्डिंग भी आगे तीन रास्ते, तो टोटल रास्ते कितने बने? तीन प्लस तीन, यानी कि two into three. That is a simple logic. और यही लॉजिक पूरे चैप्टर में काम आना है। मैं बता रहा हूं, अगर इस चैप्टर में आपको कहीं भी दिक्कत आती है, the only problem will be कि आप सब जॉब्स को प्रॉपरली नहीं सोच पाए। ये पूरा चैप्टर ही यही है कि ये जो बीच के रास्ते हैं ये आप कितना अच्छा प्लान करते हैं, क्योंकि पूरा जॉब एक साथ देखना तो किसी को नहीं आएगा, टुकड़ों में तोड़ के देखना है, बस वही आज सीखना है। तो सबसे पहले तो एफपीएम के ना कुछ बेसिक से सवाल देखते हैं, चार पांच, थोड़ा वार्म अप हो जाएगा, थोड़ा सा ग्रिप आ जाएगी कि यार मेन कंसेप्ट क्या लगाते हैं इसमें। सबसे पहला सवाल ये सबने देखा होता है, कहता इन, ओए, तेरी पीछे चल, पीछे चल, हाँ, in an exam there are three true false question. मैं कहा जी ठीक है, तीन क्वेश्चन है, क्वेश्चन वन, क्वेश्चन टू, क्वेश्चन थ्री, ये भी ट्रू फॉल्स है, ये भी ट्रू फॉल्स है और ये भी ट्रू फॉल्स है। Okay, in how many ways one can attempt the paper if A part क्या कहता है, each question has to be attempted. कहता कितने तरीके हैं पेपर को अटेम्प्ट करने के, सो दैट कोई भी क्वेश्चन छोड़ा नहीं गया है। मुझे पता आप में से काफी को ये आते भी होंगे, but the way I am explaining उस पर फोकस करिएगा, क्योंकि बेटा मैं ये सिखाने नहीं आया हूं, इसके आगे जो डैडी आने ना वो सिखाने आया हूं। पर ये जो बेबी है ये जब तक वो लॉजिक नहीं समझोगे कि क्यों हुआ तब तक डैडी नहीं होगा। तो आओ बेबी को थोड़ा सा मैच्योरली हैंडल करते हैं। तो सुनो, सबसे पहले आपको ये समझना है आपका जॉब क्या है। जिसके तरीके पूछे जाते हैं वो जॉब होता है। किसके तरीके पूछे हैं? Attempt the paper, in how many ways one can attempt the paper. तो एक अटेम्प्ट जो है वो आपका जॉब है। अब आपकी अटेम्प्ट कैसी होगी भैया? यहां पे कुछ मार्क होगा, यहां पे कुछ मार्क होगा, यहां पे कुछ मार्क होगा, तो जाके अटेम्प्ट खत्म होगा। यहां पे अटेम्प्ट खत्म नहीं हो सकता, यहां पे अटेम्प्ट खत्म नहीं हो सकता। क्यों? Each question has to be attempted. तो मेरे हिसाब से आपको सब जॉब क्लियरली दिख जाने चाहिए, जो रियल लाइफ में होता ना, बस वैसे ही। मेरा पहला सब जॉब भाई पहला क्वेश्चन करो, दूसरा सब जॉब दूसरा क्वेश्चन करो, तीसरा सब जॉब तीसरा क्वेश्चन करो। जब ये तीनों सब जॉब हो जाएंगी, मेरा अटेम्प्ट हो गया, मेरी जॉब डन। तो भैया पहला सब जॉब करने के कितने तरीके हैं? दो। भैया या तो ट्रू मार्क करूंगा या फॉल्स मार्क करूंगा। साथ साथ में मैं ये तरीका लिख के भी दिखा रहा हूं, साथ ध्यान से सुनना। पहला सब जॉब किया, सर मैं ना ट्रू मार्क कर रहा हूं, कर दे शेरा, ओके। अब दूसरा सब जॉब आया, दूसरे सब जॉब को करने के कितने तरीके हैं? दो तरीके, या तो ट्रू मार्क करूंगा या फॉल्स मार्क करूंगा, दो तरीके। मान लो मैंने फॉल्स मार्क किया, ठीक। तीसरा तरीका, अगेन यहां पे भी सब जॉब के दो ही तरीके करने के। मान लो मैंने यहां पे भी फॉल्स मार्क किया।
First of all tell yourself, after you do all these three sub job, your job is done, attempt is made, you have attempted the paper. तीन क्वेश्चन थे, अटेम्प्ट करने थे, कर दिए हैं। और ये रहा मेरा एक अटेम्प्ट, ये रहा मेरा एक अटेम्प्ट। तो बेटा जी टोटल अटेम्प्ट पॉसिबल कितने होंगे? Eight, two into two into two. तीनों सब जॉब खत्म किए तो खत्म हुआ। तुम मुझे चैट में पांच छह और अटेम्प्ट बता सकते हो, और सारे अटेम्प्ट बता सकते हो? पांच छह अटेम्प्ट बताने हैं मेरे को। ये जो टोटल आठ अटेम्प्ट है इनमें से पांच छह अटेम्प्ट और बता सकते हो? हाँ सर, आ, मैंने पहले में फॉल्स मार्क किया था, दूसरे में फॉल्स मार्क किया था, तीसरे में ट्रू मार्क किया था, ये एक और अटेम्प्ट है। सर मैंने यहाँ पे ट्रू, यहाँ पे ट्रू, यहाँ पे ट्रू मार्क किया था, फॉल्स मार्क किया था, ये एक और अटेम्प्ट है। ऐसे करते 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 अटेम्प्ट आते जाएंगे। तो इसी क्वेश्चन को मैं ऐसे भी पूछ सकता था, ध्यान से सुनना, how many answer sheets are possible? Every attempt is one answer sheet, every attempt is one answer sheet, every attempt is one answer sheet. तो जितने अटेम्प्ट के तरीके हैं उतने ही आंसर शीट्स होंगी। Very good, eight. But let me tell you, जो इसमें से बी पार्ट है वो थोड़ा और इंटरेस्टिंग है, थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग है। बी पार्ट पढ़िए क्या कहता है वो। बी पार्ट देखिए जरा क्या कहता है वो। सर नाउ आपको लीव करना भी अलाउड है, नाउ आपको लीव करना भी अलाउड है। लीव करना भी अलाउड है मतलब भैया क्वेश्चन नहीं आता तुक्का क्यों मारूं, छोड़ दूंगा। वेरी गुड। अब जरा बताइए इसको करने के कितने तरीके हुए? सर या तो ट्रू मार्क करूंगा, या फॉल्स मार्क करूंगा, या छोड़ दूंगा। तीन तरीके हुए। मान लो आपने ट्रू मार्क कर दिया, सेकंड क्वेश्चन करने के कितने तरीके? फिर से तीन तरीके हैं भैया, या तो ट्रू मार्क करूंगा, या फॉल्स, या लीव। भैया मैंने लीव कर दिया, मैंने छोड़ दिया, ध्यान से सुनना, यहां बहुत प्यारा कंसेप्ट आना है, लीव कर दिया। ओके, सिमिलरली यहां पे भी तीन तरीके। मान लो मैंने इसको भी लीव कर दिया, भैया मेरे को नहीं आता था, तुक्का नहीं मारूंगा। My job is done, one attempt is made, one answer sheet is done. तो टोटल वेज कितने बने? थ्री पार थ्री। यहां पे मैं आपका ध्यान एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पे लेके जाना चाहूंगा। क्या ऐसे चार पांच अटेम्प्ट मेरे को आप बता सकते हैं? ऐसे चार पांच अटेम्प्ट। हाँ सर, मैंने पहला ट्रू किया, दूसरा ट्रू किया, तीसरा ट्रू किया। सर मैंने पहला छोड़ दिया, दूसरा छोड़ दिया, तीसरे को फॉल्स मार्क किया। सर मैंने सारे छोड़ दिए, मैं पढ़ के ही नहीं गया था, मैं कहा तुक्का क्यों मारना, छोड़ ही दो जब तैयारी नहीं की, एंड सो ऑन। तो जब मेरे को लीव भी अलाउड है तो टोटल 27 आंसर शीट्स बनेंगी और सारी की सारी अलग होंगी। तो क्या आप सी पार्ट का आंसर देख पा रहे हैं कि आंसर बन जाएगा 26। At least one question is attempted, यानी कि जो टोटल वेज हैं उनमें से बस वो वाला केस हटा दो जब तुमने कुछ भी नहीं अटेम्प्ट किया।
जब तुमने कुछ भी नहीं अटेम्प्ट किया, बस वो वाली शीट फाड़ दो, बाकी जो शीट्स बची है ना उन सब में कुछ ना कुछ तो अटेम्प्ट किया ही हुआ है। तो आंसर इज 26। बच्चे ने फ्लो में लिखा सर 18, सर 3 3 2। क्यों भाई, क्यों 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 क्यों? तीसरा ही अटेम्प्ट करना था। 2 3 3 भी तो हो सकता था, 3 2 2 3 2 3 भी तो हो सकता था, है ना? कैसे डिसाइड कर लिया कि तीसरा ही छोड़ेंगे? क्या बात कर रहे हो? तो बेटा जी तभी तो ये लिख के दिखा रहा हूं कि सी पार्ट में क्या करेंगे, टोटल जो वेज है उनमें से वो वाली शीट फाड़ देंगे जिनमें कुछ नहीं अटेम्प्ट किया था, बाकी जितनी भी शीट्स है ना उनमें कुछ ना कुछ तो अटेम्प्ट किया हुआ है। करो नजारे। तो ये थे आपके पहले तीन बेसिक सवाल जहां से आपको बेसिक कंसेप्ट समझ आएगा कि चीजें कैसे गिनी जाती हैं। ओके सर, आगे चलते हैं। पहले ये रिमोट चलेगा तो आगे चलेंगे। चलो भाई गुस्सा नहीं खाना। हाँ ये सवाल बहुत ही प्यारा, इसको समझो, मैं कहा नजारे आ जाएंगे। How many ordered pairs A B are there such that उनका एलसीएम जो है two power three into five power two आ जाए। LCM of A and B should be two raise to power three into five power two. ऐसे कितने ए बी पॉसिबल हैं, कितने ए बी पॉसिबल हैं? तो यहां पे पहले तो बेस ओपी बनाइए बेटा जी, बेस ओपी। एलसीएम कैसे निकाला जाता है? मान लो एक नंबर है two power three, five power two और थ्री और फाइव नहीं सेवन, सेवन पावर सिक्स, एक ये नंबर है। दूसरा नंबर है two power five, five power two and seven power eight. LCM कैसे निकाला जाता है भैया? लीस्ट कॉमन मल्टीपल, तो दोनों में जो हायर पावर है उसको रखा जाता है, हायर पावर को रखा जाता है, तभी आता है एलसीएम। तो अगर मैं चाहता हूं, अब ध्यान से सुनना बेस ओपी का अगला स्टेप, अगर मैं चाहता हूं इन दो नंबर्स का जो एलसीएम है वो two power three into five power two आए, तो समझते हैं दोनों नंबर ऐसे टाइप के होंगे, टू की कुछ पावर और फाइव की कुछ पावर, ऐसे टाइप के नंबर होने चाहिए। और खासियत क्या होनी चाहिए कि भैया इसका और इसका जो मैक्स है ना वो थ्री होना चाहिए। सिमिलरली इसका और इसका जो मैक्स है वो टू होना चाहिए। पहले तो नजारे आ गए, कंसेप्ट समझ के। बिल्कुल परम, बिल्कुल सही बोला मीमर जी, आप ही के लिए समझाया मैंने। तो यहां से आपको दिखता है कि अगर आपको ऐसे नंबर ढूंढने हैं, ये रहा मेरा ए और ये रहा बी, जिनका एलसीएम ये आए, तो सारा खेल पावर का रहेगा, पावर का। तो आओ बेटा सवाल में आ जाओ। तो मेरा ए जो है वो टू रेस टू पावर, मैं इसको पी क्यू आर नाम दे देता हूं, टू पावर पी और फाइव पावर आर है, और बी जो है वो टू पावर एस और फाइव पावर टी है। ऐसे नंबर है।
मेरा जॉब सुनो ध्यान से, अब जिस चीज के नंबर ऑफ वेज पूछे होते हैं वो जॉब होता है। ऐसे कितने ए बी हैं जिनका एलसीएम ये हो, तो मेरा जॉब क्या है, ऐसे ए बी बनाना जिनका एलसीएम ये हो। मैंने तोड़ा दो सब जॉब में। पहला सब जॉब, भैया दोनों में ना टू की पावर को पहले डिसाइड कर लो क्या रखना है, दोनों में टू की पावर को। तो इन दोनों की वैल्यूज क्या क्या हो सकती हैं, पी एंड एस क्या क्या हो सकते हैं, या तो पी जीरो हो जाए, एस थ्री हो जाए। Do you all agree? मेरा पहला सब जॉब दोनों में टू की पावर्स मैं डिसाइड करूंगा, जीरो रख दी यहां पे थ्री रख दिया, या फिर इधर थ्री रख दिया उधर जीरो रख दिया, मैक्स थ्री रहना चाहिए। इधर वन रखा और इधर थ्री रखा, या उधर थ्री रख दिया और इधर वन रखा। सिमिलरली टू थ्री और थ्री टू, एंड लास्ट दोनों को ही थ्री थ्री रख दिया। दोनों में टू की पावर्स ऐसी होती हैं। Very good Rudranath, very good Rudra. दोनों में टू की पावर्स ऐसी होनी चाहिए तभी उनका मैक्स थ्री आ पाएगा। सिमिलरली आर और टी को देखो, आर एंड टी कैसे हो सकते हैं। अब ये मुझे चैट में तुम बताओगे, ये मुझे चैट में आप बताओ मेरा, आर और टी को मैं क्या लूं कि मैक्स जो है वो टू आ जाए, मैक्स जो है वो टू आ जाए। चमका सर, ओए होए होए सर, इधर जीरो ले लो उधर टू ले लो, या फिर इधर टू और उधर जीरो। शाबाश, zero two two zero one two two one two two, very good. उधर फाइव की पावर वन लो, इधर फाइव की पावर टू लो, या ऑफकोर्स उल्टा कर दो, उधर पावर टू इधर पावर वन, और लास्ट दोनों को ही टू टू ले लो। पहला सब जॉब दोनों में टू की पावर को फिक्स किया, दूसरा सब जॉब दोनों में फाइव की पावर को फिक्स किया। Can you see that my job is done, A and B बन गए, तो दोनों के वेज मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो आपका आंसर क्या आ गया, एक दो तीन चार पांच छह सात, सेवन वेज हैं टू की पावर को फिक्स करने के। एक दो तीन चार पांच, पांच वेज हैं फाइव की पावर फिक्स करने के। तो टोटल थर्टी फाइव ए और बी बनाए जा सकते हैं जिससे उनका एलसीएम ये रहे। सिर्फ तुम्हारे नजारे के लिए बता रहा हूं, नजारों के लिए बता रहा हूं। देखो तुमने इधर सब जॉब वन में मान लो ये चूज किया, सब जॉब वन में ये चूज किया और सब जॉब टू में ये चूज किया, तो क्या तुम देख पा रहे हो नंबर क्या बनेंगे? आपका ए बनेगा टू की पावर वन इंटू फाइव की पावर टू और आपका बी बनेगा two power three into five power one. देख लो दोनों का एलसीएम वही आ रहा है जो तुमको चाहिए था।
देख लो दोनों का एलसीएम वही आ रहे तुमको चाहिए था। टू की जो मैक्सिमम पावर है वो थ्री आ रही है, फाइव की मैक्सिमम पावर टू आ रही है। बल्ले बल्ले, that is the way to do it. Very good S D, God bless you. इस हिसाब से ऐसे सवाल में सोचा जाता है बहुत, और डायरेक्ट फॉर्मूले जहां पे होंगे वहां बता ही दूंगा बेटा। आ जाओ, रट्टा मारने को रट्टा मार सकते हैं पीछे, पर रट्टा मारने भी टाइम नहीं आया। वो ये सवाल वो नहीं जहां पे फॉर्मूला बना लो, बनाने को बन जाएगा, बनाना नहीं अभी तक। There are six questions each having four option. ये एक पर्टिकुलर वैरायटी ऑफ क्वेश्चन है, इसको करने का फिक्स तरीका है, समझ लीजिए। There are six question each having four options. Okay भैया, क्वेश्चन वन, क्वेश्चन टू, क्वेश्चन थ्री करते करते क्वेश्चन सिक्स, इसके भी चार ऑप्शन, इसके भी चार ऑप्शन, इसके भी चार ऑप्शन, करते करते इसके भी चार ऑप्शन। सवाल कहता है in how many ways they can be attempted such that no two consecutive questions are marked with same option. भैया जी आपको यहां से शुरू करना है अटेम्प्ट करनी, चारों में से कोई एक टिक करोगे, चारों में से कोई एक टिक करोगे, सो ऑन। बट कंडीशन ये है कोई भी दो सेम नहीं होने चाहिए, कोई भी दो सेम नहीं होने चाहिए कंसेक्यूटिव वाले। आए शाबाश। तो जहां पे भी ये लाइन आ जाए ऐसे सवाल में, किसी भी सवाल में, no two consecutive are same, उसको करने का फिक्स तरीका होता है। पहले तो अपने रियल लाइफ में आ जाओ, जॉब और सब जॉब सोच लो। मैं फिर कह रहा हूं जितना चाहिए सोचोगे ना गंदे सवालों में हेल्प होगी। मेरी जॉब क्या है, जिस चीज के तरीके पूछे हैं, किसके तरीके पूछे हैं, इन छह क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के तरीके पूछे हैं, तो ये मेरी जॉब है। तो भैया मेरे को छह क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, बस जॉब करनी है आपने। वेज अपने आप, आपने जॉब करनी होती है, वेज जो है ना वो फंडामेंटल प्रिंसिपल दे देता है तुमको, तुम जॉब पे फोकस करो। मेरा जॉब है छह क्वेश्चन अटेम्प्ट करना। ऑब्वियसली रियल लाइफ के मुताबिक मैं इसको छह सब जॉब में तोड़ दूंगा। पहला क्वेश्चन अटेम्प्ट करूंगा, कितने तरीके, चार तरीके। अब आया दूसरा, दूसरा सब जॉब। मान लो आपने ये मार्क किया था, जरा चैट में सोच के बताना दूसरे क्वेश्चन को करने के कितने तरीके हैं मेरे पास, बहुत सोच के बताना दूसरे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के कितने तरीके, दूसरा सब जॉब करने के कितने तरीके। तीन तरीके, क्योंकि कंसेक्यूटिव है, सेम नहीं होना चाहिए बिल्कुल। तो यहां पे ये कट गया था, तो थ्री वेज। तो ये नहीं मार्क किया था, मान लो कोई, मान लो मैंने ये मार्क कर दिया था। और अब आता है असली मजा, ट्राई टू सी अगले क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन को करने का, थर्ड सब जॉब करने का भी थ्री वेज ही है। ये दोनों सेम नहीं होने चाहिए, मतलब अगर इस पे ये किया तो इस पे ये नहीं कर सकते, तो अभी भी तीन रास्ते खुले हुए हैं, यहां पे भी तीन। बच्चे यहां पे टू लिख देते, क्यों सर ये दो तो हो गए। ओ शेरा, इस क्वेश्चन को इससे अलग मार्क करना है, इससे कोई लेना देना नहीं है। No two consecutive are same लिखा गया है, समझ गए? No two are consecutive same. तो मान लो मैंने ये मार्क कर दिया, तो हर एक लेवल पे होगा क्या, इसके पास एक ऑप्शन ही कम होगा बस। यस, तो four into three into three into three into three, तो फोर इंटू थ्री पार फाइव। मेरे शब्दों को ध्यान से सुनना, मैंने अपनी जॉब की है। जॉब क्या था? छह क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, मैंने छह क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं। जो आंसर है, ways of attempting six question, ways of doing my job, वो मुझे फंडामेंटल प्रिंसिपल ने दिया। बच्चे गलती क्या करते हैं, वो जॉब में ना वेज को मिक्स कर देते हैं। भैया वेज जो है ना वो एफपीएम बताएगा, तुम अपनी जॉब पे फोकस करो, तुम अपने छह क्वेश्चन अटेम्प्ट करो। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखो, ये जेईई मेन में आया था जी। If the digits are not allowed to repeat in any number formed by this, this, this digit, okay, then the number of all numbers greater than 10,000 is. एक ऐसा सवाल नंबर वाला भी देख लो, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, इन पांच डिजिट्स को यूज करके एक नंबर बनाना है 5 डिजिट का। रेपिटेशन नॉट अलाउड है और वो 10,000 से बड़ा होना चाहिए। तो मेरा जॉब क्या है, ध्यान से सुनना, एक 5 डिजिट का नंबर बनाना, यानी कि 5 प्लेसेस को भरना। तो मैं इसको सब जॉब में तोड़ लेता हूं, पहला सब जॉब, दूसरा सब जॉब, तीसरा सब जॉब, चौथा सब जॉब, पांचवा सब जॉब। अब यहां पे एक बहुत वैलिड डाउट आना चाहिए, सर आपने पहला सब जॉब ये क्यों माना, पहला सब जॉब ये क्यों नहीं मान लिया? मान सकते थे, बट प्रॉब्लम क्या आई, यहां पे एक कॉन्स्ट्रेंट लगा हुआ है। कॉन्स्ट्रेंट क्या है कि यहां पे जीरो नहीं आ सकता। तो जब भी आपके सवाल में एक कॉन्स्ट्रेंट आ जाए कि यहां पे तो ये होना ही चाहिए या यहां पे ये नहीं होना चाहिए, तो वो आपका पहला सब जॉब होना चाहिए। सबसे पहले उसका ध्यान रखिए, क्योंकि उसको प्रॉब्लम है, राइट, कुछ प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले मैंने पहला सब जॉब किया। पहला सब जॉब करने के कितने तरीके हैं मेरे पास सर? 1 2 3 4, 4 वेज हैं। यहां पे 2 4 6 8 में से कुछ भी आ जाए, नंबर मेरा 10,000 से बड़ा ही आएगा। 10,000 से बड़ा नंबर चाहिए ना, तो अगर आप 2 से शुरू कर रहे हो तो 10,000 से बड़ा तो हो ही गया। 4 से शुरू करो, 6 से शुरू करो, 8 से शुरू करो, 10,000 से बड़ा हो ही गया। और यहां पे कोई दिक्कत नहीं थी, तो दूसरा सब जॉब किया। कितने तरीके सर? 5 थे, एक यूज हो चुका है, तो यहां बचे 4। सर 5 थे, 2 यूज हो चुके हैं, तो यहां बचे 3, यहां बचे 2, यहां बचे 1। तुमने अपनी सब जॉब को श्रद्धापूर्वक अच्छे से कर दिया।
अब कितने नंबर बनेंगे, यानी कि आपके जॉब के कितने वेज थे, वो एफपीएम दे देगा। एफपीएम कहता भाई मैं बैठा हूं, मल्टीप्लाई करो four into four into three into two into one, ये रहा आपके जॉब के नंबर ऑफ वेज। आपको सारा फोकस जॉब को समझने पे करना है, उसको सब जॉब में तोड़ने का करना है, वेज पे फोकस ही नहीं करना। बच्चे पीएनसी में अटकते हैं क्योंकि वो वेज में घुस जाते हैं। अरे वेज देना फंडामेंटल प्रिंसिपल का काम है, सब जॉब के वेज को मल्टीप्लाई करके, वो तुम्हारा काम नहीं है। आगे देखो, आगे हो जा, बुरा नहीं मानना यार, और नहीं यार हो जा यार, आ हो गया। ये सवाल बहुत प्यारा है, जो नंबर प्रॉब्लम्स होती हैं बच्चे जब अटकते हैं ना, ऐसी प्रॉब्लम में अटकते हैं, इसको ध्यान से समझिएगा। अगले स्लाइड पे हाँ आ जाइए, सवाल को आराम से पढ़िए। How many three digit numbers less than 600 and divisible 5 can be formed? Three digit number बनाना है 1 2 3, वो 600 से छोटा होना चाहिए और 5 का मल्टीपल होना चाहिए, ठीक है। रेपिटेशन अलाउड नहीं है, ये वाले डिजिट हम यूज कर सकते हैं। मैंने पिछले सवाल में क्या सिखाया था? देखो सब जॉब बनाना ही मेरा काम होता है, बट पहला सब जॉब उसको बनाओ जहां पे कॉन्स्ट्रेंट आ जाए, क्योंकि उसका मुझे ध्यान रखना है। और कई बार कॉन्स्ट्रेंट दो जगह पे आएंगे और वो आपस में एक दूसरे को तंग कर रहे होंगे। जैसे कि यहां पे कॉन्स्ट्रेंट है कि जीरो नहीं आ सकता, जीरो आया तो प्रॉब्लम है, थ्री डिजिट नंबर नहीं बनेगा, और नाइन नहीं आ सकता, अगर नाइन आ गया तो ये नंबर 600 से बड़ा हो जाएगा। उसी समय यहां पे भी कॉन्स्ट्रेंट है, यहां पे क्या कॉन्स्ट्रेंट है भैया, ये फाइव का मल्टीपल होना चाहिए, तो यहां पे या तो जीरो आना चाहिए या फाइव आना चाहिए, या तो जीरो आना चाहिए या फाइव आना चाहिए। तो शेरा जब एक चीज दो जगह पे आ जाए, एक चीज दो जगह पे आ जाए, यानी कि उसका जो कॉन्स्ट्रेंट है ना, यहां पे भी है यहां पे भी है, जैसा मर्जी कॉन्स्ट्रेंट हो। यहां पे कॉन्स्ट्रेंट क्या है कि जीरो नहीं होना चाहिए, यहां पे कॉन्स्ट्रेंट है कि यहां पे जीरो या फाइव आना चाहिए। तो जब एक चीज दो जगह पे आ जाए, हमेशा केसेस बना के करना है, उसका और कोई तरीका नहीं है, फंस जाओगे। सबसे आसान काम केस, क्या हम कह देंगे यार या तो यहां पे जीरो होना चाहिए या फिर यहां पे फाइव होना चाहिए, तो क्यों ना इन दोनों टाइप के नंबर्स को अलग से काउंट कर लूं। कितने नंबर्स ऐसे हैं जहां पे जीरो बैठा हुआ है और कितने नंबर ऐसे हैं जहां पे फाइव बैठा हुआ है। केसेस। तो पहले हम वो नंबर ढूंढ रहे हैं जिनके यहां पे जीरो बैठा है। अगर यहां जीरो बैठा है तो यहां पे कितने वेज हुए, वन, यहां तो जीरो बैठा हुआ है। अब यहां पे कितने वेज हैं सर, जीरो तो यूज हो चुका है तो पंगा ही नहीं है, नाइन यहां पे आ नहीं सकता, तो टोटल one two three four five six seven थे, दो कट गए, फाइव वेज है सर यहां पे।
शाबाश। अब यहां पे कितने वेज हैं? तो टोटल सेवन डिजिट्स हैं, उनमें से दो मैं यूज कर चुका हूं, तो बचे पांच, तो यहां पे भी पांच। तो फंडामेंटल प्रिंसिपल कहता है इस के नंबर ऑफ वेज होंगे 25। ऐसे 25 नंबर हैं जिनके यहां जीरो बैठा हुआ है और यहां पे नाइन नहीं बैठा हुआ। सिमिलरली यहां पे आओ, ऐसे नंबर कितने हैं जिनके यहां फाइव है? भैया यहां पे तो नंबर वन एक ही ऑप्शन है, एक ही तरीका है, क्यों? यहां पे फाइव फिक्स कर दिया हमने। अब आ जाओ यहां पे, सर इसके बाद यहां क्यों नहीं गए बेटा? क्योंकि इसके बाद यहां पे कॉन्स्ट्रेंट है, हमें कॉन्स्ट्रेंट पे जाना है पहले जहां प्रॉब्लम है। अब यहां पे कितने वेज हैं सर? जीरो यहां पे आ नहीं सकता, राइट? फाइव हम यूज कर चुके हैं, नाइन यहां पे आ नहीं सकता, बचे चार ऑप्शन। कितनों को मजा आया? अब मैं इस पोजीशन को फिल कर पा रहा हूं, मुझे कंफ्यूजन नहीं हो रहा। क्यों? मैंने फिक्स कर दिया कि यहां पे जीरो, यहां पे फाइव, तो यहां फाइव नहीं आएगा क्योंकि यूज हो चुका है, जीरो नाइन आ नहीं सकते, तो बचे सेवन फोर। और यहां पे कितने भैया? सात में से दो यूज हुए हैं तो बचे पांच, यानी कि एफपीएम कहता है टोटल ट्वेंटी नंबर ऐसे होंगे जिनके यहां फाइव होगा। अब यार ये बताने के लिए कोई हाई फाई मैथ नहीं चाहिए कि ये सारे नंबर भी मेरे काम के हैं और ये सारे नंबर भी मेरे काम के हैं, तो टोटल जो है 45 नंबर हैं जो मेरे काम के हैं। तो आंसर आया 25 प्लस 20 that is 45। इसको मैं कंक्लूड करूंगा, दिमाग में बिठा लो। पॉइंट क्या करना है, देखो रिपीट करोगे तो पक्का होगा, पर कंसेप्ट जो दिमाग में रखना है वो सुनो। जब भी आप ऐसे बना रहे हो कि कहां पे क्या होना चाहिए कहां पे क्या नहीं होना चाहिए, अगर एक नंबर ऐसा है जो दोनों जगह पे आ रहा है तो हमेशा केस बना के करो। केस क्या बनाओ कि भैया यहां पे ये आया है या कुछ और आया है, केस बना के करो, सवाल वहीं पे निपट जाएगा, और वरना नहीं निपटेगा, वरना गलती होगी। क्या बात, एग्जैक्टली सो हम आगे देखो, ओए हाँ बिल्कुल 45। रेपिटेशन अलाउड में काम आसान, रेपिटेशन में कोई केस की जरूरत नहीं है, भाड़ में गए केस, वो केस बनाने पड़ते क्योंकि प्रॉब्लम होती कि यहां पे क्या आया था, अब यहां पे क्या आ सकता है। जब रेपिटेशन अलाउड है, जहां पे जो मर्जी आए चिंता ही नहीं है। यहां पे कॉन्स्ट्रेंट क्या था भैया, जीरो नहीं आना चाहिए, नाइन नहीं आना चाहिए, और यहां पे क्या कॉन्स्ट्रेंट था, जीरो आना चाहिए या फिर फाइव आना चाहिए। आसान है, क्यों? लो भैया जहां से मर्जी शुरू करो, जहां से मर्जी सब। अब देखो मैं बता रहा हूं, रेपिटेशन में ना कोई दिक्कत ही नहीं होती। मेरा पहला सब जॉब, मैं पहले इसको फिल करूंगा, बाहर में गए कॉन्स्ट्रेंट, इसको फिल करूंगा पहले मैं तो। कितने वेज? सेवन वेज, कुछ भी आ जाए। फिर मैं इसको फिल करूंगा सेकंड सब जॉब, यहां पे जीरो नाइन नहीं आना, बाकी जो मर्जी आए, फाइव वेज।
यहां पे भैया जीरो या फाइव ही आना चाहिए, टू वेज। तो रेपिटेशन अलाउड में ना कभी दिक्कत नहीं होती। क्यों? क्योंकि ये फर्क नहीं पड़ता कि पिछले पे क्या आया था, यहां पे क्या आएगा, हर जगह हर एक पॉसिबिलिटी ओपन होती है। आई शाबाश, तो आंसर आ गया five into seven into two, that is seventy exactly. ओए शाबाश। अब चलो आगे थोड़ा वैरायटी को चेंज करते हैं। अब चल पे आगे यार, गुस्सा नहीं खाना। ओ नाना, ओ हो गया हो गया, भागो ओए, ऐसा नहीं करना मेरे साथ। हाँ थोड़ा टक टक नहीं पड़ती, मजाक है, थप्पड़ खाए बिना मानते नहीं। सेट्स का ये बेसिक सा फॉर्मूला तुम्हारे पीएनसी के कुछ सवालों को जो कि अदरवाइज मुश्किल लगेंगे इतना आसान बना देगा कि पूछने की हद नहीं। इसके बेस पे सवाल जेई में भी काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं। बड़ा बेसिक है वैसे, N of A union B तो बचपन से जानते हो, ये वाला थोड़ा लेट सीखते हो। ये ये वाला क्या है बेटा? A complement intersection B complement, De Morgan law याद करो, ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट होता है, याद आ गया? कॉम्प्लीमेंट अंदर आता था, यूनियन का इंटरसेक्शन बनता था। हाँ सर, तो अगर मुझे कोई इसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स पूछता है तो मैं कह सकता हूं कि ये तो इसके बराबर है, बिल्कुल कह सकते हो। और कॉम्प्लीमेंट में नंबर ऑफ एलिमेंट क्या होता है? Total minus number of element in that set. ये इतने प्यारे सवालों में इतने अच्छे से काम आता है कि पूछने की हद नहीं। अभी दिखाता हूं सवाल, अभी दिखाता हूं, जेई में आया था। The number of four digit numbers which are neither multiple of seven nor multiple of three. मैं कह रहा हूं सेट्स के बिना करने की कोशिश करो, तोते उड़ जाएंगे, हिलेगा ही नहीं, गलत आंसर आएगा। पर वहीं पे अगर तुमने ये बात सीख ली कि जब भी तुम्हारे पीएनसी में आइदर और या फिर नाइदर नॉर ये शब्द दिख जाए, पीएनसी का सवाल है, तुमको वो या वो दिख जाए, समझ लेना सवाल इससे होने वाला है। अगर ये समझ लोगे तो सवाल वहीं पे खत्म हो जाएगा बेटा। हमें बोला गया है neither nor, neither multiple of seven nor multiple of three. मैं नाम दे देता हूं, आ, ये हैं जिनमें मल्टीपल ऑफ थ्री बैठे हुए हैं और ये हैं जिनमें मल्टीपल्स ऑफ सेवन बैठे हुए हैं। मुझे क्या पूछा है भैया, ऐसे एलिमेंट कितने हैं, यस और नो ये पूछा है। ऐसे एलिमेंट कितने हैं यही तो पूछा है। Not a multiple of three and not a multiple of seven. और नाइदर नॉर का मुझे हैंडल करना आता है, ये कहता है total minus N of A union B, खत्म। टोटल तो मैं ओरली जानता हूं। अरे यार फोर डिजिट नंबर्स की बात हो रही है।
भक्ति बेटा बाद में बात करते हैं, ऐसे तो क्या समझाऊं। <laughs> ओके, फोर डिजिट पर बा-, बात हो रही है तो फोर डिजिट नंबर कितने होते हैं सर? नाइन थाउजेंड होते हैं। किसी को डाउट तो नहीं है? अगर किसी को ये डाउट है कि हमें वन थाउजेंड से लेके नाइन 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 तक कितने नंबर्स आएंगे, तो सीक्वेंस सीरीज का लेक्चर थोड़ा बहुत देख लेते अच्छे से तो नजारा आते, डाउट ना होता। यहां से लेके यहां तक कितने नंबर हैं ये जब भी पूछा जाए कैसे किया जाता है भैया जी, nine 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 minus thousand plus one, ये है count of numbers from here to here including these two, including these two. और अगर बोला हो इनके बीच में बताओ, ये बताओ, तो आंसर क्या होता है? Nine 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 minus thousand minus ओए माइनस वन। तो ए से बी तक कितने नंबर्स आएंगे कैसे निकाला जाता है? ऐसे, that is B minus A plus one अगर इंक्लूडिंग ए बी बोला हो, और ऐसे that is B minus A minus one अगर एक्सक्लूडिंग ए एंड बी बोला हो। ऐसे निकाले जाते हैं नंबर्स कितने आएंगे पटाख। तो इस हिसाब से देखो नौ हज़ार टोटल फोर डिजिट नंबर बैठे हुए हैं तुम्हारे पास। अब मुद्दा बचा इसका, वो ये तो बहुत ही घटिया है, N A plus N B minus N of A intersection B. क्या तुम प्यार मोहब्बत से फोर डिजिट नंबर निकाल सकते हो जो थ्री के मल्टीपल्स हो? निकाल सकते हो? याद करो, निकाल ही लेंगे सर। एक हज़ार दो से शुरू होता है पहला तीन का मल्टीपल, फिर एक हज़ार पाँच, और करते करते ये आता है आखिरी थ्री डिजिट थ्री का मल्टीपल। ये कितने हैं? एपी बैठा है तुम्हारे पास, एपी से नंबर ऑफ टर्म्स निकाल लो भैया जी। A plus N minus one into D is equal to this. Let this be the first term of AP, let this be the last term of AP. Formula लगाइए nth term का और तुम्हारे पास n की वैल्यू आ गई। यस और नो? वही याद आ रहा था सर, एग्जैक्टली। तो यहां से आप n निकालेंगे तो ये आ जाएगा। हाँ, तो बेटा ये कौन सा पापी है, इसने कोई पाप नहीं किया। सेम वे से सेवन के मल्टीपल आ जाएंगे। हाँ, तो बेटा ये तो उससे भी आसान है, इंटरसेक्शन यानी कि थ्री और सेवन दोनों के मल्टीपल, यानी कि ट्वेंटी वन के मल्टीपल, तो डाल देंगे, आंसर आ गया। तो अगर ध्यान से देखो बच्चों ने आंसर लिखा, बिल्कुल सही लिखा, फाइव वन फोर थ्री आंसर लिखा बच्चों ने। तो यहाँ पे कैलकुलेशन भी देख लीजिए, थ्री के मल्टीपल जैसे मैंने आपको बताया थ्री थाउजेंड आएंगे, फिर आप सेवन के मल्टीपल भी सेम तरीके से निकालेंगे, वो वन टू एट सिक्स आएंगे, और फिर ट्वेंटी वन के मल्टीपल भी सेम तरीके से निकालेंगे जो कि फोर टू नाइन आएंगे। तो ये आ गया A union B, A plus B minus intersection. इसको सब्ट्रैक्ट किया टोटल में से तो आपका फाइनल आंसर आ गया।
ओए होए होए, नजारे। सर इससे कोई छोटा तरीका है? बेटा ये बेस्ट तरीका है, ये बेस्ट तरीका है, ये आप समझ लो। ओके, अगला सवाल देखो। अब हमारा ना बेसिक फंडामेंटल मेरे हिसाब से एक बार चैट बता सकते हो, वार्म अप सा हो गया कि पीएनसी काम कैसे करती थी। अभी तक मैंने कोई टूल नहीं यूज किए, नए फॉर्मूले नहीं यूज किए, बस बेसिक्स को रिवाइज करवा रहा हूं कि पीएनसी काम कैसे करती थी, एफपीएम को कैसे लगाया जाता था, नंबर वाले क्वेश्चन कैसे बनाए जाते थे। अब थोड़ा फॉर्मूले में घुसते हैं। अरे क्या बात है, शाबाश। अब फॉर्मूले में घुसते हैं। याद रखना पीएनसी का कोई भी सवाल जो है ना मुड़ घिड़ के या तो सिलेक्शन का होता है, या सिलेक्शन एंड अरेंजमेंट का होता है, या डिस्ट्रीब्यूशन का होता है। ये तीन टर्म्स ही आपको इस चैप्टर में सीखनी होती हैं, इसी की वेरिएशन चलती है। तो सबसे पहले मैं उठाऊंगा सिलेक्शन। आ जाओ भैया, इस सिलेक्शन को पेल देंगे अब हम। आज के बाद सिलेक्शन में कोई डाउट तुम्हारा नहीं आएगा। उसके बाद इसको उठाएंगे, उसके बाद इसको उठाएंगे, एक एक करके उठाएंगे, मिक्स नहीं करेंगे, एक एक करके उठाएंगे। चलो पहले सिलेक्शन को पेलते हैं। सिलेक्शन के बारे में एक चीज जो मैं आपसे एक्सपेक्ट कर रहा हूं वो ये है कि आपको एनसीआर पता है, टोटल एन में से आर ऑब्जेक्ट उठाने हैं तो एनसीआर वेज होते हैं। ये मैं आपसे एक्सपेक्ट कर रहा हूं, है ना भाई, कुछ तो देख के आए हो जिंदगी में। सिलेक्शन की बात करते हैं। सिलेक्शन में बहुत सारी वैरायटी बनती है, लेट मी टेल यू, शायद आपने कुछ वैरायटी देखी भी ना हो, बहुत सारी वैरायटी बनेगी, हम एक एक करके उठाएंगे। सबसे पहले सबसे बेसिक वैरायटी एनसीआर का डायरेक्ट यूज। एनसीआर का डायरेक्ट यूज, डायरेक्ट यूज कैसा होता है, सवाल देखो। कहता four couples husband and wife, यानी कि H one W one, H two W two, H three W three and H four W four, चार कपल बैठे हैं। वैसे यहां पे ना हैप्पी लिखना चाहिए था, फोर हैप्पी कपल्स। कपल लिख के दिल ना तोड़ो, हैप्पी बोलो ना यार, मेरी भी शादी होगी, हैप्पी होना बहुत जरूरी है। <laughs> Decide to form a committee of four member. भैया इन आठ में से टोटल चार सेलेक्ट करने थे। Decided to form a committee of four members. Find the number of different committees that can be formed in which no couple finds a place. और हंसो ना, तुम्हारी भी शादी होनी है। I love my wife. <laughs> आज मैं सबके सामने कहता हूं, शायद वो भी देख रही हो, खुश हो जाएगी। ओके, <clears throat> ओए आ जाओ, ओए हैप्पी मैरिड कपल से बाहर आ जाओ। सो, यहां से मुझे टोटल चार लोग उठाने हैं, बट कंडीशन ये है कि कोई भी कपल पूरा नहीं आना चाहिए। अब कैसे कैसे उठा सकते हैं, ध्यान सुनो, पैटर्न बना लेंगे यार। या तो ना चारों हस्बैंड उठा लो, फोर सी फोर, चार के चार एच उठा लिए, या फिर एक हस्बैंड उठा लिया और बाकी तीन डब्ल्यू उठाए, बट जो एच उठाया है उसकी वाइफ नहीं उठा सकते। अब उठाने का मतलब उठाना नहीं है, मतलब पिक करना है, सेलेक्ट करना है, उठाना नहीं है। तो यार इसका वाइफ तो आ नहीं पाएगा, तो ये तीन ऑप्शन बचे, तो तीन में से तीनों सेलेक्ट कर लिए।
या फिर दो एच उठाए, दो एच, मान लो मैंने ये एच उठा लिया और ये एच उठा लिया। अब W के लिए कितने ऑप्शन बचे मेरे पास? भैया ये दो W तो आ नहीं सकते अब, राइट, क्योंकि कपल बन जाएगा, तो इनमें से उठाना पड़ेगा, यानी कि इन दोनों को उठाया इंटू टू सी टू, या फिर फाइनली एक एच उठाया, सॉरी तीन एच उठा लिए, मान लो ये, ये और ये, अगर तीन एच उठा लिए तो W के लिए एक ही ऑप्शन बचा ये। अब इंटू वन लिख दो या वन सी वन लिख दो, तुम्हारी मर्जी। और ओए होए यार, फोर सी फोर से शुरू किया था, फोर सी हो हो पैटर्न उल्टा बना दिया, मैं प्यार मोहब्बत में डूब गया। इसको मैं थोड़ा कंप्लीट कर दूं, ठीक कर दूं। पहले मैं कर रहा हूं कोई एच नहीं आया, सारी की सारी डब्ल्यू आ गई, ठीक है, ये पैटर्न बना रहा हूं, कोई एच नहीं आया, एक एच आया, दो एच आए, तीन एच आए, या फिर चारों के चारों एच आ गए और कोई भी डब्ल्यू नहीं आया। एग्जैक्टली, आज खाना अच्छा बनेगा। <laughs> सो, एक सिंपल एनसीआर का यूज, जहां से सिलेक्शन करनी हो हम एनसीआर लगा देते हैं। तो चार एच में से एक एच उठाना था, फोर सी वन, तीन डब्ल्यू में से तीन डब्ल्यू उठाने थे, three C three and so on. शाबाश। इसी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा सा सवाल को अच्छा बनाते हैं, जेईई मेन का सवाल उठाते हैं। ये सिलेक्शन की पहली वैरायटी है जो मैक्सिमम बच्चों को आती होती है। अब हम धीरे धीरे और वैरायटी को एक्सप्लोर करेंगे। An urn contain five red, four black and three white balls. एक डब्बे में ये डाटा बैठा हुआ है। Then the number of ways in which four marbles can be drawn so that at most three of them are red. ये ध्यान से सुनिएगा, यहां से कितने उठाने हैं? चार। यहां से चार बॉल्स को उठाना है। कंडीशन ये है कि एट मोस्ट तीन रेड होने चाहिए। अब एट मोस्ट तीन रेड का मतलब क्या है? या तो जीरो रेड होगा, या वन रेड होगा, या टू रेड होगा, या थ्री रेड होगा। यही मतलब हुआ? हाँ सर, यही मतलब हुआ। पर यह मत भूलिए टोटल बॉल्स कितनी उठानी है? फोर। अब सुनिए, जीरो रेड कैसे होगा? भैया टोटल फाइव रेड थे, उनमें से कोई रेड नहीं उठाया, बाकी जो थे, अब ध्यान सुनना, बाकी जो थे उनमें से चार उठा लिए, सेवन सी फोर। बच्चे गलती क्या करते हैं, इसमें भी केस बनाने लग जाते हैं। और नहीं हुए, कंडीशन रेड पे है। मैं तुम्हें बोलूं कि यहां पे ये बॉल्स पड़ी हैं, चार उठाओ, बस रेड नहीं उठानी, तो क्या करोगे? इन सेवन में से चार उठा लोगे, seven C four, right. Similarly या फिर एक रेड आनी चाहिए। अब भैया एक तो रेड चाहिए तो फाइव सी वन, जो बाकी बची तीन है वो कहां से आएंगी? इनमें से आएंगी। ब्लैक वाइट जो मर्जी आती रहे, फर्क नहीं पड़ता। तो इन सातों में से कोई भी तीन आ जाएंगी। आए शाबाश, ग्रेट। सिमिलरली आगे कर देते हैं बेटा जी, five C two into seven C two plus five C three into seven C one. तो ये रहा डायरेक्ट एनसीआर का यूज, जहां पे आप सिर्फ रिक्वायरमेंट के मुताबिक उठा रहे हो। ध्यान क्या देना है, यहां पे आपकी जो अकल लग रही है वो इस पे लग रही है, कितने रेड कितने नॉन रेड, जीरो रेड बाकी नॉन रेड, वन रेड बाकी नॉन रेड, इस पे अकल लग रही है, काउंटिंग में नहीं लग रही। काउंटिंग में आपके आगे एनसीआर बैठा है, वो आपको जनाब जवाब देता जा रहा है। 490 is the right answer, बिल्कुल सही कह रहे हो। ये वो सवाल है जो 99% बच्चा गलत करता है। ध्यान से समझ लो, आज सिखाऊंगा भी गलती क्यों करते हो। There are three sections in a question paper and each question contain five questions. भैया सेक्शन ए है, यहाँ पे क्वेश्चन वन से क्वेश्चन फाइव बैठा हुआ है। सेक्शन बी है, क्वेश्चन सिक्स से क्वेश्चन टेन बैठा हुआ है, और क्वेश्चन सेक्शन थ्री है जहां पे इलेवन से फिफ्टीन बैठा हुआ है। टोटल ऐसे पंद्रह क्वेश्चन है, पांच पांच पांच। A candidate has to answer a total of five question. Total उसको फाइव उठाने हैं यहां से, choosing at least one from each section. ये आ गई कंडीशन। यहां से टोटल उठाने हैं पांच। कंडीशन यह कि कोई भी सेक्शन खाली नहीं छोड़ना, एक ना एक तो सबसे उठाना है। Number of ways in which the candidate can choose the question. पहले मैं आपको सही तरीका बताऊंगा, थोड़ा लेंदी लग सकता है, ध्यान सुनना। फिर मैं गलत तरीका बताऊंगा जो तुम करते हो और उसमें गलती क्या है वो बताऊंगा, ताकि आगे से ना करो। पहले सही तरीका। भैया मेरे को बोला गया टोटल पांच उठाओ, कंडीशन ये कि सब में से एक एक तो आना चाहिए। तो मैंने कहा सोच लेते हैं कितने कितने अटेम्प्ट करूं। आप आम जिंदगी में जाओ, आपके आगे तीन सेक्शन पड़े हो और बोला कि पांच क्वेश्चन करने हैं, एक एक तो सब में से करना है, तो क्या करोगे? सर मैं ना यहां से एक कर लूंगा, यहां से एक कर लूंगा और यहां से तीन कर लूंगा, ऐसे सोचोगे सर? या फिर इधर एक, इधर तीन, इधर एक कर लूंगा, या फिर इधर तीन कर दूंगा, यहां पे एक एक कर दूंगा, ऐसे केसेस बनाओगे, मानते हो सर? या फिर एक और पॉसिबिलिटी है, मैं यहां पे दो क्वेश्चन करूंगा, यहां पे दो क्वेश्चन करूंगा, यहां पे एक क्वेश्चन करूंगा, या फिर यहां पे दो, यहां पे एक, यहां पे दो, यहां पे एक, यहां पे दो, यहां पे दो। आप ऐसे जो डिसाइड करेंगे, रियल लाइफ में जाइए, तीन सेक्शन पांच अटेम्प्ट करने हैं, एक ना एक तो सब में से करना है, तो कैसे करोगे? ऐसे ही दिमाग चलाओगे ना। एक काम करता हूं यार, दो दो और एक कर लेता हूं, या फिर एक दो और दो कर लेता हूं, ऐसे केस बनाएंगे बिल्कुल। और यही आपका आंसर भी है। यहां पे देखिए क्या बन रहा है, इसके कितने वेज होंगे? पांच में से एक, पांच में से एक, पांच में से तीन, यानी कि five C one, five C one, five C three. इतने ही वेज इसमें भी हैं, इतने ही वेज इसमें भी हैं, तो इंटू थ्री।
सिमिलरली इसकी भी केस गिन लो यार, इसके कितने तरीके हैं, पांच में से दो, पांच में से दो और पांच में से एक। इतने ही तरीके इसके भी होंगे, इसके भी होंगे, तो इंटू थ्री, तो आपका फाइनल आंसर आ गया प्लस। भैया या तो ऐसे या ऐसे, काम खत्म। बड़ा ही प्यारा सा पप्पी सा क्वेश्चन बन गया। अब बताता हूं गलती इसमें, बच्चे जो गलत करते हैं वो सीखना जरूरी है, क्योंकि वहां पे आपको लर्निंग मिलने वाली है। ये तो मैंने कराया तो आगे सोच लोगे, पर अगर भूल गए तो एटलीस्ट गलत ना करो, वो सुन लो। क्वेश्चन वन से क्वेश्चन फाइव, क्वेश्चन सिक्स से क्वेश्चन टेन और क्वेश्चन इलेवन से क्वेश्चन फिफ्टीन। मैं बता रहा हूं तुम गलती क्या करोगे। तुम्हारा दिमाग कहेगा सर जी क्या केसेस बना रहे हो, एक काम करो सर, पहले ना यहां से एक उठा लो, फिर यहां से एक उठा लो और फिर यहां से एक उठा लो। सर तीनों में से एक एक तो मैंने कर ही दिया है, अब क्या करो सर, यहां पे चार बचे, चार बचे, चार बचे, इन बारह में से कोई भी दो उठा लो। सच्ची बोलना यही दिमाग में आता है ना, यही दिमाग में आता है। इन पांच में से कोई एक कर लो पहले, पांच में से कोई एक कर लो, पांच में से कोई एक कर लो। अब तीन में से एक एक तो हो ही चुका है, तो बाकी बचे बारह में से कोई दो कर दो। ये सरासर गलत है, ये सरासर गलत है। तो पहले मैं आपको जस्टिफाई करता हूं कि ये गलत क्यों है, ठीक है, ये गलत क्यों है। आपने कहा मैं आपके सब जॉब के तरीके से आपको अटेम्प्ट करके दिखा रहा हूं, बिगिनिंग से जो बैठे हैं वो अंडरस्टैंड करेंगे, आप ही के सब जॉब से अटेम्प्ट करके दिखा रहा हूं। आपने कहा पहले में से कोई भी कर लो, मैंने कहा क्वेश्चन टू कर दिया बेटा मैंने, अच्छा फिर आपने कहा यहां से कोई भी कर लो, मैंने कहा मैंने क्वेश्चन एट कर दिया। फिर आपने कहा यहां पे कोई भी कर दो, मैंने कहा मैंने क्वेश्चन इलेवन कर दिया। हाँ, और फिर आपने कहा इसके बाद बचे हुए में से कोई दो कर दो, तो मैंने कहा बचा हुआ मैंने एक क्वेश्चन थ्री कर दिया और एक मैंने क्वेश्चन सेवन कर दिया। मानते हो ये आप ही का बनाया हुआ वे है? हाँ सर हमारा ही बनाया वे है। सर ठीक तो आ रहा है। एक और तरीका देखो, अब आप ही ध्यान सुनना। आपने कहा पहले इसमें से कोई भी कर दो, मैंने कहा इस बार ना मैं क्वेश्चन थ्री कर देता हूं पहले। आपने कहा यहां सर कोई भी कर दो, मैंने कहा मैं क्वेश्चन सेवन कर देता हूं। आपने कहा यहां पे कोई एक कर दो, मैंने कहा मैं क्वेश्चन इलेवन कर देता हूं। एक एक करने के बाद आपने कहा जो बारह बचे हैं उनमें से कोई भी दो कर दो, मैंने कहा मैं क्वेश्चन टू कर देता हूं, क्वेश्चन एट कर देता हूं। आपके तरीके के हिसाब से ये दोनों अलग अलग अटेम्प्ट होने चाहिए, बट can you see ये फाइनल नेट आउटकम सेम दे रहे हैं। कितनों को नजारे आए? मुझे पानी की प्यास भी लग गई है। कितनों को नजारे आए?
विशाल जी आपके पास रिवाइंड करने का ऑप्शन है, तो मुझसे रिपीट करने के बजाय यूट्यूब से रिपीट कराइए ना बेटा। यूट्यूब आपको गुस्सा थोड़ी करेगी रिपीट करने के लिए, मैं फिर भी कभी कभी कर सकता हूं जब गुस्सा आएगा तो। Exactly exactly. तो आपके मुताबिक ये अलग अलग अटेम्प्ट है, जबकि नेट अटेम्प्ट जो है वो सेम आई, इसीलिए जो आपका तरीका है वो गलत है। I mean जो पहला थॉट दिमाग में आता है वो गलत है। अब सुनिए दिमाग में क्या रखना है। दिमाग में ये रखना है, सुनो मेरी बात, जब भी सवाल सिलेक्शन का हो और कॉन्स्ट्रेंट लगा हो कि यहां से यहां से यहां से कुछ ना कुछ तो आना है, तो कभी भी ये नहीं करना कि पहले कुछ ना कुछ कर लो और बाद में जो मर्जी करो, ये नहीं करना। आपको वो जो कहना कुछ ना कुछ आना है उसके हिसाब से केसेस बना के नंबर ऑफ वेज निकालने हैं हमेशा। बस ये ध्यान रखना है कि ये गलत क्यों है, पता लग गया, आज के बाद करोगे तो खुद ही लिख के देख लोगे अरे यार गलत है, आपका आंसर ये जो गलत वाला है सही से बहुत बड़ा आएगा। नज़ारे भी आ गए, शाबाश। और ये तो बड़ी पर्टिकुलर वैरायटी है, आप सबने पढ़ी होगी, सबको आती भी होगी, I am pretty sure. क्या कहते हो? In how many ways a team of 11 players can be selected out of 15? 15 में से P1, P2, P3 करते करते P15, 15 में से 11 सेलेक्ट करने हैं। सच that, अगर सच that ना होता जिंदगी कितनी पीसफुल थी। 15 C 11, game over, finished. But कमबख्तों ने कहा such that a particular player is never chosen. तो याद रखो इसमें समझना ये होता है कि जो पर्टिकुलर प्लेयर होता है ना उसको मार्क कर देते हैं पहले, और हम उसको ये मार्क करते हैं हमेशा P1, ये मेरा पर्टिकुलर प्लेयर है, फिक्स्ड है ये। कहता है a particular player is never chosen. Okay, 11 select करने थे, ये कर नहीं सकते, तो बचे हुए 14 में से 11 सेलेक्ट कर दो, काम खत्म। बच्चे कंफ्यूज कहां होते हैं, वो पर्टिकुलर पे खेलना शुरू हो जाते हैं, और पर्टिकुलर खेलना नहीं है, इंडियन टीम है, राइट। यहां पे खड़ा है, मान लो आपका कोई भी प्लेयर, मान लो विराट कोहली, हाँ, मान लो बीमार है, आपको कहा सेलेक्ट करिए टीम पर विराट कोहली को टीम में नहीं लेना, तो विराट कोहली जी पहले साइड पे हो जाएंगे ना, बचे हुए 14 में से 11 उठाएंगे, वो पर्टिकुलर प्लेयर है। B part, 3 particular player are never chosen, always chosen. लो भैया बहुत अच्छी बात है, ये रहे मेरे पर्टिकुलर प्लेयर, जो बिगिनिंग है ना P1 P2 P3, उन्हीं को पर्टिकुलर बनाओ हमेशा, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। इन तीन को तो आना ही आना है बेटा जी, तीन तो आ ही चुके हैं, अब और कितने चाहिए मुझे, 8। कितने में से 9, कितने ये 12 में से, तो 12 में से 8 और चूज कर लीजिए। बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो चैट में, दिल खुश कर रहे हो बेटा। सी वो पार्ट है जो बच्चों ने कम पढ़ा होता है और गलती करते हैं हमेशा, ध्यान से सुनो। Two particular players never come together in a team. भैया ये दो ऐसे हैं कि लगती है आपस में, ये टीम में इकट्ठे नहीं आएंगे। अब यहां पे ध्यान से सुनना क्या करेंगे, मान लो वो पर्टिकुलर प्लेयर P1 और P2 है, इन पे कंडीशन है कि ये एक साथ नहीं आएंगे टीम में, अब बच्चा यहां गलती क्या करता है, सुनो ध्यान से, गलती कर रहे हो अभी भी। आप कहोगे यार P1 को ले लेते हैं यार, P2 को छोड़ो, P1 ले लिया, P2 हटा दिया, एक मिल चुका प्लेयर, और कितने चाहिए 10। कितने में से सर? 13 में से, तो 13 C 10। ये वो वे है जहां पे P1 को लिया गया है और P2 को नहीं लिया गया। या फिर आप कहोगे यार P2 को ले लो, P1 को ना लो, बाहर में गया, इतने ही वेज उसके भी आ जाएंगे। भैया P2 तो उठा ही लिया है और P1 को बाहर फेंक दिया है, एक आ चुका है, 13 में से 10 और चाहिए। बट यहां पे अब आता है मेन पॉइंट, बच्चे यहीं पे रुक जाते हैं और वहां पे गलती है, बच्चे यहीं पे रुक जाते हैं और वही गलती है। प्लस ध्यान से सुनिएगा भैया, उनकी नहीं बनती, मैं दोनों को ही टीम में नहीं लेता, भाड़ में गए, मैंने दोनों को ही हटा दिया, तो ये कितने बचे? 13। 13 में से कितने चाहिए मेरे को? 11। तो ये मेरा फाइनल आंसर है। इसको रिपीट करूंगा, ध्यान से सुनना। हाँ जी जॉन जी, आप ही के लिए रिपीट कर रहा हूं, ध्यान सुनिए। तो बोला गया P1 P2 ऐसे हैं जो एक साथ टीम में नहीं आएंगे। मान लीजिए वो, तो मैं नाम नहीं दे रहा, फिर तुम रिलेट करने बैठ जाओगे, तुम्हारे सेंटीमेंट हर्ट ना हो जाए। P1 P2 वो प्लेयर है जो एक साथ नहीं आएंगे। जब मैं कहता हूं P1 P2 एक साथ नहीं आएंगे, इसके तीन मतलब बनते हैं। भैया P1 आ गया, P2 नहीं आया, P2 आ गया, P1 नहीं आया, या P1 P2 दोनों ही नहीं आए। Do you all agree that? तो ये है जब P1 आया था और P2 नहीं आया। टोटल 15 थे, उनमें से एक तो आ चुका है, एक बाहर जा चुका है, अभी तक एक ही आया है, और कितने चाहिए? 10। कितने में से? 13 में से। ये तो बाहर चला गया, ये आएगा ही नहीं। अब समझ गए पॉइंट? सिमिलर वे से P1 नहीं आया और P2 आया। एंड लास्ट सबसे इंपॉर्टेंट, मैंने दोनों को कहा भाड़ में जाओ, तुम लड़ते रहो अपना, तुम्हारा काम टीम में है ही नहीं। शाबाश। तो ये तीसरा केस बड़ा इंपॉर्टेंट है, बच्चे तीसरा केस मिस करते हैं, काफी इंपॉर्टेंट वैरायटी है सवालों में से। बच्चे अक्सर गलत, बुक्स में ना अक्सर, बुक्स में अक्सर ये दिए होते हैं और कम वक्त पेपर में या टेस्ट में ये आ जाता है और बच्चे की लंका लग जाती है। तो तुम्हारी वो लंका ना लगे इसी करके मैंने ये कर दिया, ठीक। तो ये रहे आपके आंसर्स। अब एनसीआर ओपन कर लेना, एनसीआर मत ओपन कराओ। एक बच्चा रो पड़ा मेरे आगे, सर एनसीआर भी ओपन कर दो सर। हाँ बेटा, जिंदगी में बस तुमने तो मतलब मक्खन मलाई खाने हैं, एनसीआर भी मेरे से ही ओपन कराओगे, कोई शर्म है होती बंदे को। और चल भाई तू को गुस्सा खा रहा है यार, तेरे को कुछ कहा मैंने, आ गया, आ जाओ, नज़ारे भी आ गए सर, ये शाबाश, love you Nainesh, God bless you. Consider a class of 5 girls and 7 boys. बड़ी छोटी क्लास नहीं है <laughs> चलो कोई बात नहीं, बैठे हुए हैं। The number of different teams consisting of 2 girls and 3 boys, यहां से 2 गर्ल्स एंड 3 बॉयज उठाने हैं, ओके, सच दैट।
Two specific boys A and B refuse to be the member of same team. मैंने अभी क्या कहा था, अभी भी क्या कहा था, क्लास में कराएंगे तुमको ए बी पार्ट, ये वाले ए बी पार्ट तुम सबको भी यही कराया होगा जहां भी तुम पढ़ते हो, और पूछेंगे ये वाला पार्ट। तो देखो जेईई मेन में यही पार्ट पूछा गया। आ जा भाई, आ गया, देख ले। Two boys refuse to be the member of same team, समझे, पूछा वही गया। तो अब क्या करेंगे, ध्यान से सुनो। ये रहा B one, B two, B three करते करते बी सेवन। अब सवाल कहता है यहां से दो गर्ल्स उठानी है, यहां से तीन बॉयज उठाने हैं। गर्ल्स उठाने में तो कोई दिक्कत नहीं थी, अब आई बॉयज को उठाने की बारी। तो जब बॉयज को सेलेक्ट करने लगे तो कहता है सेवन सी थ्री नहीं, ना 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 ना, कंडीशन है बी वन बी टू एक साथ नहीं आएंगे। तो हमने कहा हमको भी पता है तीन केस बनाएंगे। बी वन को उठा लिया, बी टू को बाहर फेंक दिया। तीन चाहिए थे, एक उठा चुका हूं बी वन, बी टू बाहर चला गया। तो दो जने चाहिए, कितने में से, पांच में से, तो five C two. Similarly B one को बाहर फेंका और बी टू को उठाया, या फिर हमने दोनों को कहा बाहर में जाओ, पहले लड़ाई कर लो, हम तुम्हारे बिना ही जा रहे हैं। तो बी वन बी टू दोनों ही बाहर फेंक दिए। इन पांच में से ही हमने कितने लड़के, तीन लड़के उठा लिए। शाबाश। सो बी वन को उठाया, बी टू को बाहर फेंका, बी वन को बाहर फेंका, बी टू को उठाया, बी वन बी टू दोनों को बाहर फेंक दिया। This is your final answer, JEE main 2019 का सवाल। तो ये सारी वैरायटी तुम्हारी अब क्लियर हो गई है। अब सिलेक्शन में एक स्टेप आगे बढ़ते हैं, एनसीआर को हमने पेल दिया है, एक स्टेप आगे बढ़ते हैं, टोटल नंबर ऑफ सिलेक्शन। बच्चे टोटल नंबर ऑफ सिलेक्शन से थोड़ा कम फैमिलियर होते हैं, मैं पहले इसका मीनिंग थोड़ा बताना चाहूंगा। भैया मेरे पास पड़ी हैं चार चॉकलेट्स, ठीक है जी, मैंने सामने रख दी और तुम में से बच्चे को बुलाया, मान लो मैंने किसको बुलाया, किसको बुलाया, गर्व को बुलाया, गर्व शर्मा को बुलाया। मैं कहा जा, जो उठाना है, जितना उठाना है उठा ले। और this is called total selection. अगर मैं कहता गर्व जाके दो चॉकलेट उठा ले, ये दो का सिलेक्शन हुआ। आंसर फोर सी टू वे से उठा सकता था वो। मैंने कहा जो मर्जी जितना मर्जी उठा, यानी कि मैं कहा तेरा दिल करता है एक उठानी है एक उठा ले, तेरा दिल करता है दो उठानी है दो उठा ले, तीन उठानी है तीन उठा ले, जो उठाना उठा। अब ये अलग बात है कि वो भूखा होगा तो चार उठा लेगा, उसकी चॉइस। इसे कहते हैं टोटल नंबर ऑफ सिलेक्शन। अब इसके कितने वेज होंगे जो तुम बोल रहे हो अभी सर, या तो वो एक उठाएगा उसके इतने तरीके बन सकते हैं, या फिर वो दो उठा लेगा इसके इतने तरीके बन सकते हैं सर, या फिर वो तीन उठा लेगा उसके इतने तरीके सर, या वो भूखा है हमको पता है सर हमारा ही भाई है, चारों के चारों उठा लेगा, उसके इतने तरीके बन सकते हैं। और मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत अगर बाइनोमियल याद रखते हो तो ये टू पावर फोर के बराबर होता है।
माइनस वन। याद आया? ये माइनस वन कौन सा किया जिसको मैं हटाने लगाऊं, क्योंकि भैया जी जरूरी नहीं कि गर्व आपके जैसा हो, वो अच्छा बच्चा भी हो सकता है। भाई मैं ना आजकल शुगर छोड़ के बैठा हूं, मैं कोई भी नहीं उठा रहा, ये भी एक सिलेक्शन है, जीरो सिलेक्शन, बिल्कुल शेरॉन। तो इसकी वैल्यू टू पर फोर के बराबर होती है। तो this is called total number of selection. अब अगर मैं कह देता भैया एटलीस्ट एक तो उठानी है भाई, तू मेरे घर आया, गेस्ट है मेरा, खाली हाथ नहीं जाएगा, तो ठीक है इसको हटा के उधर माइनस कर देते, माइनस वन लगा देते। <clears throat> ये है आम जिंदगी। अब आपको सिखाऊंगा मेंटोस जिंदगी। ये आम जिंदगी है, बता रहा हूं, ये आम जिंदगी है, ये छोटे सवालों तक लगेगा, बड़े सवाल में नहीं लगेगा। अब सुनो मेंटोस जिंदगी। मेंटोस जिंदगी क्या कहती है? और कहता क्या तुम ये एनसीआर यूज कर रहे हो, बाहर निकलो, ग्रो अप डूड, क्या एनसीआर एनसीआर लगा रखा है। रियल लाइफ में क्या एनसीआर लगाओगे तुम लोग? नहीं। रियल लाइफ में क्या करोगे? अपने आप पे सोचो, तुम्हारे आगे चार चॉकलेट रख दी गई हैं और तुम्हें कहा गया जो जितना उठाना उठा ले, तुम क्या करोगे? पहले जाओगे चॉकलेट वन को देखोगे, उठाऊं या ना उठाऊं, यानी कि सब जॉब वन है आपकी, चॉकलेट वन का डिसीजन लो, उठाना है या नहीं उठाना है। इसको डिसाइड करने के बाद चॉकलेट टू पे गए, देखा उठाऊं या ना उठाऊं, फिर से दो वेज, सब जॉब टू थी, चॉकलेट टू का डिसाइड करो, उठाओगे या नहीं उठाओगे, इसके भी दो वेज। तो बेसिकली हर एक चॉकलेट को देखते समय आपके दिमाग में दो वेज आएंगे, या तो पिक कर लोगे या रहने दोगे। एंड हेंस जॉब खत्म हुआ एंड पे जाके, तो ये आ गया आपका आंसर टू पार फोर, टू पार फोर। इतने तरीके से आप कोई भी चॉकलेट उठा सकते हो, जितनी मर्जी चॉकलेट उठा सकते हो, टू पार फोर। शाबाश। सवाल देखो, अगर हम बात करें बेबी क्वेश्चन की, जो तुम्हारे किसी मेथड से हो जाएगा। Consider a set one two three four, find the number of subset. Try to see, he is asking total number of selection, yes और no, tell me in the chat, झूठ नहीं बोलना। इसके कितने सबसेट बनेंगे, यानी कि टोटल सिलेक्शन कितने कर सकते हो। सबसेट क्या होता है, इनमें से कभी एक एलिमेंट उठा लिया, कभी दो उठा लिए, कभी तीन उठा लिए, कभी चार उठा लिए, ये सारे सबसेट है। तो आपने कहा सर जी two power four is answer, जो कि आपको बिगिनिंग में भी पढ़ाया जाता है जब सेट्स में आप पढ़ते हैं number of subsets, two power n. इतना पिद्दी सवाल एग्जैक्टली। पर ये जो आपने टू पावर एन बनाया था उसको बनाने के दो तरीके थे। अब आपको पता लगेगा कि मैंने आपको दूसरा तरीका क्यों बताया। इस बी पार्ट को देखिए, अब ये थोड़ा अच्छा सवाल बन गया। कहता इसमें से ना दो सबसेट निकालो जिनका इंटरसेक्शन फाइव हो।
In how many ways P and Q can be made where P and Q are subsets of A and their intersection is phi. अब ये ध्यान से सुनना, दूसरे तरीके से ये होगा। तुम्हारे आगे वन टू थ्री फोर बैठा हुआ है और तुम्हारे आगे दो खाली बैग बैठे हैं, ये सबसेट बनने वाले हैं इसके। तो तुम्हें ये बैग्स ऐसे फिल करने हैं इनको यूज करके सच that intersection phi रहे, कॉमन कुछ ना आए। तो जिंदगी में, आम जिंदगी में जाओ, तुमको मैं यही काम दूं, चार नंबर देके बोलूं पी और क्यू में डालो किसी किसी को ताकि इंटरसेक्शन फाई रहे। तो कैसे करोगे? सबसे पहले वन को उठाओगे, उसका डिसीजन लोगे मैं कहां डालने वाला हूं। ट्राई टू सी, आप डिसीजन तीन तरीके से ले सकते हो, या तो इसमें रख दोगे और इसमें नहीं रखोगे क्योंकि आप इंटरसेक्शन फाई चाहते हो, या फिर इसमें रख दोगे इसमें नहीं रखोगे, ये दूसरा तरीका। और एक तीसरा तरीका भी है, मैंने किसी में नहीं रखा। तो सबसे पहले मैंने वन उठाया, उसका डिसाइड किया कि उसको कहां डालने वाला हूं, और इसको वहां डालने के तीन तरीके बने। सिमिलरली फिर मैंने टू को उठाया, I don't think now I need to explain any more. Same two को डील करने के तीन तरीके, टू को इधर रखूंगा इधर नहीं रखूंगा, या फिर इधर रखूंगा इधर नहीं रखूंगा, या दोनों जगह नहीं रखूंगा। तो यहां पे भी तीन वेज, तो सिमिलरली यहां भी तीन वेज, यहां भी। जब मैं फोर का डिसाइड कर चुका होऊंगा, मेरे पी क्यू बन चुके हैं, पी क्यू बन गए। एक बना के दिखाता हूं, मजा आएगा। पी और क्यू, चलो आम जिंदगी में चलते हैं। मैंने कहा उठाओ वन को, डिसाइड करो। मैंने डिसाइड किया मैं वन को यहां रखूंगा, इधर नहीं रखूंगा। Okay very good. मैंने कहा उठाओ टू को, डिसाइड करो। मैंने कहा सर मैं टू को कहीं नहीं रखूंगा। मैंने कहा उठाओ थ्री को, डिसाइड करो। सर मैं ना थ्री यहां रखूंगा। मैंने कहा उठाओ फोर को, डिसाइड करो। सर मैं ना फोर को यहां रखूंगा। देख लो आपके दो सबसेट बन चुके हैं पी और क्यू, जिनका इंटरसेक्शन फाइव है। यस और नो? पी में है वन कॉमा फोर, क्यू में है three. So by the time you come here, by the time you do your fourth sub job, आपके दो सबसेट बन चुके होंगे जिनका आपस में कुछ भी कॉमन नहीं होगा। God bless you. Yes Ankit Kumar Singh, अरे आईआईटी रुड़की मिल गया, अरे गॉड ब्लेस you Shera. Guys right now आपका सीनियर अभी चैट में बैठा हुआ है जो कि काफी रेगुलर था लास्ट ईयर, पूरा लास्ट मतलब ये जो अभी बीता ही है अभी, तो ही finally got into IIT Roorkee. I am really happy for you बेटा, God bless you, love you very much. इस हिसाब से सोचा जाता है, पटाख विजुअलाइज भी हो गया। अब चलते हैं आगे, आगे चलते हैं। ओ आगे आ जा, ओ गुस्सा नहीं खाना, चले ऐसे ही आ जा। अब एक और, एक और पार्ट देखते हैं। How many ordered pairs PQ can be made such that intersection contain exactly one element. अब यहां पे केयरफुल होना है, बच्चे गलती क्या करते हैं, सर वन को दोनों में डाल दो और बाकी सवाल तो पिछले जैसा ही है। क्यों भाई, टू को नहीं दोनों में डाल सकते थे?
या थ्री को नहीं दोनों में डाल सकते थे, या फोर को नहीं दोनों में डाल सकते थे? पर बात तो सही है। अगर मैं वन को दोनों में डाल दूं तो कितने बनेंगे पी क्यू? सर वन को दोनों में डाल दिया तो यहां पे three into three into three, sir three Q बनेगा। तो टोटल ट्वेंटी सेवन वेज ऐसे हैं जब वन दोनों में है और बाकी सारा डिसजॉइंट है, बाकी कुछ कॉमन नहीं है। इतने ही बनेंगे जब टू दोनों में है और बाकी डिसजॉइंट है। इतने ही बनेंगे जब थ्री दोनों में है, इतना ही बनेंगे जब फोर दोनों में है। यस और no? Do you all agree? Chat में बता दो, do you all agree? आई शाबाश, थोड़ी चैट मेरी हिल गई, यहाँ पे सेट कर लूँ, कर ली set. Roger that, agreed sir, शाबाश। तो ये तुम्हारे बेसिक बेसिक फंडे सारे बन चुके बेटा। अब तुम अब तुम कैंट वाली कैटेगरी में आ चुके हो। ओके शाबाश, आगे देखते हैं अब। ओ ये आ गई थोड़ी मेन से ऊपर लेवल की। मेन में ऐसे कम आते थे, आ चुके, इस बात नहीं आते नहीं है, बट इनिशियली एडवांस में ही आते थे। अब तुम सिलेक्शन कर रहे हो जहां पे ना सारे के सारे एलिमेंट डिस्टिंक्ट नहीं है, कुछ अलाइक है कुछ डिस्टिंक्ट है। ध्यान से देखना, जैसे कि पहला तो बहुत घटिया, कहता है चार ए बैठे सारे same, number of ways of selecting two A कितने होंगे। याद रखना सिलेक्शन में हम डिफरेंट सिलेक्शन किसको मानते हैं, जिनमें या तो नंबर ऑफ एलिमेंट डिफरेंट हो या फिर वो एलिमेंट खुद ही डिफरेंट हो। यहां पे तुम कोई भी दो उठाओ वो सेम ही दिखेगा, अलग अलग नहीं आएगा। तो यानी कि यहां पे वे आए वन, ओनली वन वे। दो डिफरेंट सिलेक्शन कब मानी जाती है, जब उनमें नंबर ऑफ एलिमेंट अलग हो या फिर वो एलिमेंट खुद अलग हो। यहां पे कोई भी दो उठाओ वो सेम ही दिखेगा। बट ये बी पार्ट बहुत कैंट है, ये ध्यान समझना। कहता तुम्हारे पास तीन ए बैठे हैं, दो बी बैठे हैं और तीन सी बैठे हैं। ओए होए होए होए, नजारे नजारे, तीन सी बैठे हैं। इसे ध्यान से देखना, मिस मत कर देना, हाई लेवल जा रहा है। हम्म, इनमें से तीन लेटर उठाने हैं कितने तरीके। इसे कराने से पहले मैं आपको यह पूछना चाहूंगा, अगर यहां पे तीन ए रख दूं, मैं बोलूं, ओए होए ज्यादा ही बोल गए, मैं बोलूं कि यहां से एक ए उठाओ, कितने तरीके बताओ? यहां से एक ए उठाओ कितने तरीके? सर एक ही है। अच्छा, मैं कहूं यहां से दो ए उठाओ कितने तरीके? तुम कहोगे एक ही है। मैं कहूं यहां से तीनों ए उठा लो, एक ही वे है।
ओके, तो याद रखो जब मैं कहता हूं इस सवाल में कि मुझे तीन number of ways of selecting three letters, मुझे तीन लेटर उठाने हैं, तो मैटर बस ये करेगा कौन सी बकेट में से आ रहा है, क्योंकि बकेट के अंदर पिक करने का तो एक ही तरीका है, तो बकेट के अंदर जाने की जरूरत ही नहीं है। तो अगर मैं तीन एलिमेंट उठाना चाहता हूं यहां से, तो मैं क्या बोलूंगा यार, या तो मैं तीनों के तीनों अलाइक लेटर उठा लूंगा, या फिर टू अलाइक और एक डिफरेंट उठा लूंगा। Do you all agree? दो पॉसिबिलिटी है, तीन उठाने हैं, हाँ, या फिर तीनों डिफरेंट उठा लूंगा। सर जी तीन पॉसिबिलिटी बनती हैं। तो याद रखना जब भी आप कुछ अलाइक, कुछ अलाइक, कुछ अलाइक में से सिलेक्शन करते हैं तो मैटर ये करता है कि कितने अलाइक उठा रहे हो, कितने डिस्टिंक्ट उठा रहे हो। तो अगर अब तुम मुझे चैट में बताओ, अगर मुझे यहां में से तीन अलाइक एलिमेंट उठाने हैं तो कितने तरीके हैं? बोलो शाबाश, चैट में पढ़ रहा हूं तुम्हारी चैट। अगर मुझे यहां पे तीन अलाइक लेटर उठाने हैं तो कितने वेज हैं? सर जी दो, ऐसी दो ही बकेट्स हैं जहां से तीन अलाइक उठाए जा सकते हैं, ऐसी दो ही बकेट्स हैं। सर बकेट के अंदर देखने की जरूरत नहीं है, बकेट के अंदर से तो एक ही तरीका है। अच्छा, दो अलाइक और एक डिफरेंट, अगर मुझे दो अलाइक और एक डिफरेंट उठाना है तो क्या करेंगे? यहां पे दो अलाइक उठाने के कितने तरीके ये बताओ, मैं बता रहा हूं मैक्सिमम बच्चे गलती करने वाले, सोच के बताना। तीन बकेट्स पड़ी हैं, तुम्हें दो अलाइक उठाने हैं, कितने तरीके? गलती से भी वन मत बोल देना, शाबाश बोला भी नहीं, I am so happy. Sir दो अलाइक उठाने के तरीके हैं थ्री सी टू। इन तीन में से कोई दो बकेट फिक्स कर लो, मान लो मैंने ये और कर ली, इनमें से दो अलाइक उठाए जा, ओए ये मैंने क्या कर दिया, sorry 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 sorry, three C one. Sir इन तीनों में से कोई भी एक बकेट सेलेक्ट कर लो तो उसमें से दो अलाइक उठाए जा सकते हैं। यस और नो? यस और नो? हाँ सर। अब दो अलाइक तो आ गए, तो वो वाली बकेट यूज हो चुकी है। अब जो अगला है वो डिस्टिंक्ट उठाना है, तो जो यूज हो गई थी उसको नहीं यूज करेंगे, इनमें से कोई एक बकेट उठा लो, टू सी वन। बात बनी? तो याद रखना यहां पे ये मैटर नहीं करता कि बकेट के अंदर से कितने निकाले हैं, बकेट कौन सी पकड़ी है ये मैटर करता है। अंदर से चाहे एक निकालो, चाहे दो निकालो, चाहे तीन निकालो, वो सेम ही है, एक ही वे आएगा।
अब आती है थ्री डिफरेंट की बारी। भैया जी थ्री डिफरेंट करने के कितने तरीके? भैया इसमें से, इसमें से, इसमें से, तीनों में से एक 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 उठाना पड़ेगा, और उसका तरीका कितना है? एक ही है, राइट। उसका तरीका कितना है? एक ही है। हाँ मैं भी यही सोच रहा था आरिम खान। <laughs> आ जाओ, अब इसको मैं सवाल में लगा के दिखाता हूँ, राइट। इसको सवाल में लगा के दिखाता हूँ। कहता है आपके आगे वो वर्ड बैठा हुआ है, in how many ways we can select four letters out of this. Believe me, बड़ा बढ़िया सवाल है, ध्यान से समझना। इसको करने का सबसे आसान तरीका बताने लगा हूं। आपने क्या करना है, आपने बकेट बना लेनी है। चलो आ जाओ भैया, मेरे पास कितने ए हैं? वन टू थ्री, थ्री ए है मेरे पास। मेरे पास कितने एस हैं? फोर एस हैं। मेरे पास कितने आई हैं? दो आई हैं। मेरे पास कितने एन हैं? दो एन हैं। मेरे पास कितने टी हैं? एक टी है। और मेरे पास एक ओ है। सारे कवर हो गए। सेवन नाइन थर्टीन थर्टीन। अब बात को ध्यान से समझिएगा। वेरी गुड विधान, अभी ध्यान से समझना, आप सवाल में लगा के लगे, सवाल में लगाएंगे। अब कहता फोर लेटर उठाओ, जैसा कि मैंने समझाया था, पहले आपको देखना पड़ेगा कितने अलाइक उठाने कितने डिस्टिंक्ट। तो आप कहोगे यार या तो चारों के चारों अलाइक आ जाएं, या फिर तीन अलाइक आ जाएं और एक डिस्टिंक्ट आ जाए, एक अलग आ जाए, या फिर दो अलाइक आए और बाकी दो भी अलाइक आए, जैसे कि ए ए एस एस, या फिर दो अलाइक आए और दो डिस्टिंक्ट आ जाएं, यस और नो, जैसे कि ए ए एस आई। ये सारे केस बनाना ही कला होता है, उसके बाद तो कुछ नहीं है, फिर तो वेज बहुत आसान हो जाते हैं। या फिर अब क्या करो, चारों डिस्टिंक्ट, थ्री डिस्टिंक्ट तो वही हो गया, फोर डिस्टिंक्ट। एक बार देख लेते कोई मिस तो नहीं हुआ। सारे सेम थे, तीन सेम थे, दो सेम दो सेम थे, दो सेम दो अलग थे, फिर चारों अलग, क्योंकि तीन से तीन अलग और एक अलग का मतलब कोई नहीं बेटा, वो चारों अलग हो गए, तो चारों डिस्टिंक्ट। तो ये आपके आगे कितने, एक पांच केस बन गए। अब नंबर ऑफ वेज में आएंगे नजारे। सुनो, फोर अलाइक, आपने सिर्फ बकेट बतानी है, बकेट। चार अलाइक उठाने के लिए मेरे पास कितने बकेट बैठे हैं? सर चार अलाइक उठाने के लिए एक ही बकेट बैठा है, तो एक वे खत्म। आगे आ जाओ, three alike and one distinct. तो थ्री अलाइक उठाने के लिए कितने बकेट बैठे हैं बताइए? थ्री अलाइक उठाने के लिए कितने बकेट बैठे हैं सर? एक दो, दो बकेट बैठे हैं सर तीन अलाइक उठाने के लिए। मैं यहां से भी तीन अलाइक उठा सकता हूं, एक मत बोल देना, राइट। सर तीन अलाइक उठाने के लिए दो बकेट बैठे हैं, तो उन दो में से कोई एक बकेट उठा लो।
अब तीन अलाइक तो तुम्हारे पास आ गए, जो आ गए अगले वाला डिस्टिंक्ट उठाना है, तो जो आपने सेलेक्ट किया था उसको ठक दो। एक दो तीन चार पांच, ऐसे पांच बकेट हैं जिनमें से आप एक लेटर उठा सकते हो। फिर से समझो अगर डाउट है, देखो दो अलाइक दो अलाइक, जरा बताइए दो अलाइक उठाने के लिए कितने बकेट्स अवेलेबल हैं? दो अलाइक उठाने के लिए कितने बकेट्स अवेलेबल हैं? शाबाश सर, आ गलती कर गए सर, दो, मैं पिटाई करूंगा। हाँ चैतन्य बिल्कुल सही बोला बेटा, मैं यहां से भी तो दो अलाइक उठा सकता हूं, ए ए उठा सकता हूं। किसने कहा तीन है तो तीन उठाने हैं, यहां से भी तो दो अलाइक उठा सकता हूं। तो जहां पे भी दो या दो से ज्यादा है वहां से दो अलाइक उठाए जा सकते हैं। तो एक दो तीन चार, ऐसे चार बकेट हैं जहां से दो अलाइक उठाए जा सकते हैं। इन चार में से कोई दो बकेट सेलेक्ट कर लीजिए। मान लो मैंने ये दो किए तो यहां से दो एस आ गए, यहां से दो आई आ गए, two alike two alike. Garv it will start from Monday. <clears throat> आ जाओ, two alike plus two distinct. पहले अलाइक, दो अलाइक उठाने के लिए कितने बकेट अवेलेबल हैं? एक दो तीन चार, इन चार में से कोई एक बकेट पकड़ लो, तुम्हारे पास दो अलाइक आ चुके हैं। दो डिस्टिंक्ट, भैया तुमने एक बकेट हटा दी है, हटा दी है। अब दो डिस्टिंक्ट जो उठाने हैं, एक दो तीन चार पांच, पांच बकेट ऐसी हैं जहां से तुम एक एक एलिमेंट उठा सकते हो। उन पांच में से कोई दो बकेट उठा लो तो दो डिस्टिंक्ट आ गए, दो डिस्टिंक्ट आ गए। तो पहले इन चारों में से एक बकेट उठाई जिनमें से दो अलाइक आ गए, जो आई थी उसको गायब किया। इन पांचों में से कोई दो बकेट पकड़ लो, उसमें से डिस्टिंक्ट आ जाएंगे। ये बहुत प्यारा सवाल बन गया, ये नजारे भी आ गए, लव you भाई। अब ये तो आसान है, चारों डिस्टिंक्ट उठाने, यानी कि आपको ऐसी बकेट चाहिए जिसमें एक से ज़्यादा, एक या एक से ज़्यादा एलिमेंट हो। टोटल बेटा कितने बकेट्स बैठे? एक दो तीन चार पाँच छः। इन छह बकेट में से चार बकेट्स को सेलेक्ट करिए, चारों में से एक एक उठा लीजिए, सवाल खत्म। बहुत बढ़िया। अब मैं कंक्लूड करने लगा हूं, तो सुनिए, जब भी कुछ अलाइक कुछ अलाइक कुछ अलाइक बैठे होते हैं और आपको सिलेक्शन करनी होती है तो आपने बस ये देखना है कि कितनी बकेट उठाई जा सकती हैं, दैट्स इट. जैसे कि तीन अलाइक और वन डिस्टिंक्ट था, तो तीन अलाइक के लिए मैं देखूंगा ऐसी कितनी बकेट हैं जहां पे तीन या तीन से ज्यादा एलिमेंट हैं मेरे पास। भैया एक दो, दो बकेट ऐसी हैं, तो इन दो में से कोई एक बकेट उठा लीजिए, आपके तीन अलाइक आ चुके हैं। मेरे को बोलेगा दो अलाइक दो डिस्टिंक्ट, सॉरी दो अलाइक दो अलाइक, एक दो तीन चार, चार बकेट ऐसी हैं जहां से मैं दो अलाइक उठाए, उठा सकता हूं। इन चार में से कोई दो बकेट सेलेक्ट कर लीजिए, उनमें से दो दो आ जाएंगे। मुझे बोला गया दो अलाइक दो डिस्टिंक्ट, तो भैया एक दो तीन चार, चार बकेट ऐसी है जहां से मैं दो अलाइक उठा सकता हूं। तो पहले इसके लिए क्या करिए, इन चारों में से एक बकेट को पिक कर लीजिए। तो ये तो हो गया। अब बोला दो डिस्टिंक्ट करने हैं, तो जो उठाया था पहले उसको गायब करिए। अब आपके आगे ये बचा है, अब सब भूल जाइए, सोचिए बताइए, आपके आगे ये बैठे हुए हैं और आपको ना दो डिस्टिंक्ट एलिमेंट उठाने हैं, कितने तरीके से उठाएंगे? आपको दो बकेट उठानी पड़ेंगी, दो डिस्टिंक्ट के लिए दो बकेट, क्योंकि एक बकेट में तो सेम ही है, अगली बकेट में भी सेम ही है। तो दो डिस्टिंक्ट एलिमेंट उठाने का मतलब क्या है, दो डिस्टिंक्ट बकेट उठाइए। तो इन पांच में से दो उठा लीजिए, दो डिस्टिंक्ट एलिमेंट मिल गए। इसे जरूर रिपीट करिएगा, ये सवाल बहुत ही जोरदार बनता है, पहले ही बता दूं, जरूर रिपीट करिएगा। हाँ जी सर, बहुत बढ़िया, वेरी गुड शिवी। अब देखो एनसीआर का यूज ज्योमेट्रिकल प्रॉब्लम में तो होता ही होता है, उसके बिना तो हो ही नहीं सकता। पानी कहाँ गया मेरा, ये रहा। सबने देखे होंगे सवाल, पहले घटिया सवाल देख लो, सबने देखा होगा, yes no tell me in the chat, जो सबने देखा होता है, है ना। तो ये सब के लिए मैं कर भी देता हूँ। कहता एक ना सर्कल पे एन पॉइंट है, यार पहले मैं ना इसको, ये अपनी पेड कैंडिडेट आया हुआ बहुत टाइम से, हालांकि चलो अच्छी लिमिट में ही बातें कर रहा है, बट टाइम वेस्ट कर रहा है, हट चलो आ जाओ। There are N points on a circle, एक सर्कल पे एन पॉइंट बैठे हुए हैं। सर्कल का काम इतना ही है कि कोई भी जो दो है ना वो कोलिनियर पॉइंट नहीं है, कोई भी तीन कोलिनियर नहीं है, सारे अलग अलग हैं। ओके, तो सवाल कहता joining these point how many lines can be made. भैया एन में से कोई दो पॉइंट सेलेक्ट करोगे तो एक लाइन बनेगी, तो हैंस पहले का आंसर आया एन सी टू। एक सर्कल पे वन टू थ्री फोर फाइव, आपको बोला इनको जोड़ के कितनी लाइंस बनती हैं, भाई मैंने कहा वन लाइन जो है वो दो पॉइंट से बनेगी, तो एक selection of two point will give you one line, another selection of two point will give you another line. तो जितने तरीके से दो पॉइंट सेलेक्ट होंगे उतनी ही लाइंस बन जाएंगी। कहता ट्रायंगल कितने बनेंगे, मैंने कहा same logic, any selection of three point will give you one triangle. तो जितने तरीके से तीन पॉइंट सेलेक्ट होंगे उतने ही ट्रायंगल बन जाएंगे। तो मैंने कहा भैया एन सी थ्री।
एग्जैक्टली। एंड then आया ये वाला पॉइंट, ये सबको आता है, सबने फॉर्मूला याद किया हुआ है, बोलो ये फॉर्मूला किया है। Joining these points a polygon is made, find number of diagonals. आओ 1 2 3 4 5, कहता है इन पांचों को जोड़कर एक पॉलीगन बनाया गया, कहता है डायगोनल कितने होंगे। मैंने कहा रुको, सबको जोड़ दो, सबको जोड़ दो। मैंने कहा जहां जहां जोड़ सकता सारे जोड़ दो, सारे जोड़ दो। जब मैं सारे जोड़ूंगा कितनी लाइंस बनेंगी सर? एन सी टू बनेंगी। अगर इन एन सी टू में से मैं इन साइड्स को डिलीट कर दूं, साइड्स को डिलीट कर दूं, तो क्या बचेगा मेरे पास सर? डायगोनल्स बचेंगे। बेटा एन पॉइंट को जोड़ा था तो कितनी साइड्स आई होंगी? एन साइड्स की बात कर रहा हूं, एन। तो अगर मैं टोटल लाइंस जो बनी है उनमें से साइड्स को हटा दूं तो बाकी सारे डायगोनल तो बने। लव you to शेरा, बाकी सारे डायगोनल ही तो बने। That is why the formula N C two minus N. पर यह मैं सिखाने नहीं आया, ये मेरा एक्सपेक्टेशन है, सबको आता है। हालांकि एक बच्चा था जिसको नहीं आता था, पर चलो कोई बात नहीं, मैं सिखाने आया हूं इसका अगला लेवल, यानी कि ये वाला। Consider a point, 7 points out of which 4 are collinear. अब ये इंटरेस्टिंग है कि 4 कोलिनियर है, ये सवाल अब ये कुछ बच्चों को शायद नहीं आता होता, मोस्टली मतलब बिगिनिंग में तो नहीं आता होता। Joining these points how many lines will be made. अगर तो ये पॉइंट कोलिनियर ना होते तो सीधे seven C two game over finished, but बोला गया कि 4 कोलिनियर हैं, अब इनमें कितनी लाइंस बनेगी, सुनिए ध्यान से। इसको करने के दो तरीके होते हैं, जो ज़्यादा, अ, इंपॉर्टेंट तरीका मैं वो बता रहा हूं, ध्यान सुनिए। हमेशा क्या करिए, यहां से शुरू हो जाइए। यहां से शुरू होने का मतलब क्या है भैया, अगर यहां से कोई भी दो पॉइंट आएंगे लाइन बनेगी। हाँ सर, तो सर थ्री सी टू लाइंस तो यहां से बन जाएंगी, बिल्कुल सही। फिर क्या करिए, अब इसको इन्वॉल्व करना शुरू करिए। अब इसको इन्वॉल्व कैसे करेंगे वो सारी कला सुनो। पहला तरीका था कि दोनों पॉइंट यहां लिए गए, दूसरा तरीका एक पॉइंट यहां लिया गया, एक पॉइंट यहां लिया गया, ये भी तो लाइन बनेगी। हाँ सर, तो ऊपर एक पॉइंट उठाने का कितना तरीका है, three C one, three C one, और नीचे एक पॉइंट उठाने के कितने तरीके हैं, फोर सी वन। तो इतनी लाइंस बनेगी जब एक पॉइंट यहां एक पॉइंट यहां। इसे कहते हैं कंस्ट्रक्टिव मैनर।
कि हम लाइंस को बना रहे हैं, यानी कि हम दो पॉइंट्स को ढूंढ रहे हैं। तो पहले किया गया दोनों पॉइंट ब्लू में लिए गए, फिर किया कि एक ब्लू में है एक ग्रीन में है, और अगला सबसे इंटरेस्टिंग, जब दोनों पॉइंट ब्लू में लोगे वहां पे गेम चेंज, ग्रीन में लोगे वहां गेम चेंज हुआ। जब दोनों पॉइंट ग्रीन में लोगे तो कितनी लाइंस बनेगी सर? एक ही लाइन बनेगी, क्योंकि वो चारों के चारों कोलिनियर हैं। तो कोई दो उठा लो, लाइन एक ही बन रही है। बोलो आए नजारे। हाँ यस सर। अब यहां पे इसी कंसेप्ट को एक लेवल आगे लेके जाने के लिए इसी का भाई देखो, एक दो तीन चार, चार पॉइंट नॉन कोलिनियर है और चार पॉइंट कोलिनियर है। आपको बोला गया ट्रायंगल बनाइए, कितने ट्रायंगल बनेंगे। अब जरा ध्यान से सुनिएगा कैसे किया जाता है ये, थोड़ा बेसिक लेवल से आगे निकलिए। कहता जी ट्रायंगल कितने बनेंगे, तो जैसा मैंने कहा ब्लू से शुरू हो जाओ। अगर तीनों पॉइंट ब्लू में आते हैं तो इतने ट्रायंगल बनते, बिल्कुल। पहले तीनों यहां ले लो पॉइंट, यहां पे कोई मत लो। फिर क्या करो, दो पॉइंट यहां ले लो और एक यहां पे ले लो, फिर एक यहां लो, दोनों यहां लो, और फिर जीरो यहां, तीन यहां। यानी कि आपने तीन पॉइंट उठाने हैं, एक पैटर्न में उठाओ। तो अगर तीनों ब्लू में उठाए इतने ट्रायंगल बने। अगर मैं दो उठाऊं ब्लू में, दो उठाऊं ब्लू में एंड एक उठाऊं यहां पे, तो इतने ट्रायंगल बनेंगे। बिल्कुल सर। तीन, एक पॉइंट ब्लू में, अब एक पॉइंट ब्लू में उठाने के इतने तरीके, दो पॉइंट ग्रीन में उठाने के इतने तरीके, तो इतने ट्रायंगल बनेंगे जिनमें एक पॉइंट यहां होगा, दो पॉइंट यहां होंगे। अब लास्ट सबसे इंटरेस्टिंग है, ऐसे ट्रायंगल कितने बनेंगे जिनमें यहां से जीरो पॉइंट, यहां से तीन पॉइंट। भैया जी जीरो, जब यहां पे तीन पॉइंट लिए जाएंगे वो क्लीनियर होंगे, वो आपको ट्रायंगल देंगे ही नहीं। तो ऐसे कहते हैं कंस्ट्रक्टिव मैनर में ट्रायंगल बनाना। जब कोलिनियर के सवाल आए तो आप क्या करें, पहले सारे पॉइंट यहां पे सिलेक्शन करिए, फिर यहां पे एक कम एक पॉइंट इधर ले जाओ, फिर यहां पे दो कम दो पॉइंट इधर ले जाओ, धीरे धीरे सारे पॉइंट इधर ले आओ, तो वहां से काउंटिंग हो जाएगी कितने बनेंगे। आओ जो मैंने अभी बताया उसी का क्वाड्रिलेटरल वाला करो, अब तुमको समझ आएगा। जो ट्रायंगल बताया मैंने उसी का क्वाड्रिलेटरल देखो। अब कहता चार पॉइंट नॉन कोलिनियर है और चार पॉइंट कोलिनियर है, कहता कितने क्वाड्रिलेटरल बनेंगे। मैं इसको मार्क कर देता हूं कलर से ताकि आपको देखने में समझ आए आसानी से। केस बनाने हैं, केस क्या बनाने, ध्यान सुन लो। चारों पॉइंट यहां लिए गए थे, यहां पे कोई पॉइंट नहीं लिया था। तीन पॉइंट यहां लिए थे, एक यहां लिया था। दो पॉइंट यहां लिए थे, दो यहां लिए थे, एक यहां लिया था, तीन यहां लिए थे, यहां कोई भी नहीं लिया था, चारों यहां लिए थे। ऐसे केस बनाने, अब तो पता लग गया केस कैसे बनाते हैं, हैं भाई जवानों। ऊपर से शुरू हो जाओ, फिर एक एक पॉइंट नीचे की ओर भेजते रहो।
हाँ सर, तो देखो भैया सबसे पहले वाला, यहां पे चार पॉइंट सेलेक्ट करोगे तो इतने वेज, नीचे कोई सेलेक्ट नहीं करना इतने वेज, तो इतने क्वाड्रिलेटरल बनेंगे जहां चारों पॉइंट ब्लू में बैठे होंगे। ओके, ऊपर तीन सेलेक्ट करो और नीचे एक, ये दूसरा वे आ गया, दूसरा पॉसिबल, यानी कि ऐसा क्वाड्रिलेटरल, ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिनमें तीन पॉइंट ऊपर बैठे हैं और एक नीचे बैठा है। ऐसे कितने होंगे भैया? ऊपर तीन सेलेक्ट करिए और नीचे एक सेलेक्ट करिए। फिर कैसे क्वाड्रिलेटरल? जब ऊपर दो और नीचे दो हैं, four C two, four C two, और इसके आगे ध्यान दो जीरो जीरो हो जाएगा। क्यों बेटा जी? जब मैं इसको कैलकुलेट करने लगूंगा तो ये मुझे क्वाड्रिलेटरल देगा ही नहीं। ऊपर एक पॉइंट है और नीचे तीन पॉइंट है। It will not give me a quadrilateral, it will give me a triangle. बोलो आगे नजारे, आगे नजारे, फुल ऑन हो गया। तो दिस इज योर आंसर। आई शाबाश, क्लैरिटी ओपी। तो ये कैंसल, तो लास्ट के दो जो हैं वो कैंसल हो जाएंगे क्योंकि वहां से क्वाड्रिलेटरल मिल ही नहीं पाएगा। ठीक, शाबाश। तो इस हिसाब से किए जाते हैं आपके सवाल जिनमें कोलिनियरिटी का कंसेप्ट आ जाता है। ये एक स्टैंडर्ड वैरायटी होती है जहां पे नंबर ऑफ स्क्वायर और नंबर ऑफ रेक्टेंगल पूछे जाते हैं। कहता है सिक्स हॉरिजॉन्टल लाइंस है, एक दो तीन चार पांच छह और पांच वर्टिकल हैं, दो तीन चार पांच। कितने स्क्वायर और कितने रेक्टेंगल बनेंगे? स्टैंडर्ड अप्रोच है, समझ लो, पी जाओ। रेक्टेंगल कितने बनेंगे बेटा जी? कोई दो हॉरिजॉन्टल लाइंस को पिक कर लीजिए, एक दो तीन चार पांच छह, छह में से कोई दो पिक कर लीजिए। नाउ पांच में से कोई दो पिक कर लीजिए, एक दो तीन चार पांच में से कोई दो पिक कर लीजिए। बेटा जी इन दो सब जॉब के बाद आपका रेक्टेंगल बन जाएगा। रेक्टेंगल क्या होता है? दो हॉरिजॉन्टल लाइन और दो वर्टिकल लाइन। तो वही तो मैंने किया। मेरा सब जॉब वन, दो हॉरिजॉन्टल लाइंस को पिक किया मैंने। मेरा सब जॉब टू, दो वर्टिकल लाइन को पिक किया मैंने। तो ट्राई टू सी मेरा रेक्टेंगल बन चुका है, रेक्टेंगल बन चुका है। स्टैंडर्ड अप्रोच, शाबाश। ये तो आसान पार्ट है, तो याद ही कर लो, N C two into M C two. अब आता है दूसरा, दूसरा थोड़ा अलग है। स्क्वायर कितने बनेंगे? स्क्वायर में कंसर्न क्या आ गया? स्क्वायर में कंसर्न है कि वो लाइंस में गैप सेम होना चाहिए। यहां मैंने कोई दो लाइन सेलेक्ट करनी थी, मैंने दो के गैप पे की, यहां पे एक के गैप पे की, तो रेक्टेंगल तो बना बट स्क्वायर नहीं बना, स्क्वायर नहीं बना। स्क्वायर के लिए मुझे गैप बराबर रखना पड़ेगा, तो हमें क्या करना पड़ेगा? पहले वन बाय वन स्क्वायर गिनेंगे, फिर टू बाय टू स्क्वायर गिनेंगे, फिर थ्री बाय थ्री स्क्वायर गिनेंगे एंड सो ऑन।
पैटर्न याद कर सकते हो, बहुत डायरेक्ट होता है। वन बाय वन स्क्वायर कब बनेगा? जब हॉरिजॉन्टल में ये आ जाए, ये आ जाए, या ये, या ये, या ये, यानी कि एक दो तीन चार पांच। मेरे पास पांच तरीके हैं हॉरिजॉन्टल लाइन चूज करने का सच दैट उनमें गैप वन यूनिट का हो। सिमिलरली एक दो तीन चार, मेरे पास चार तरीके हैं वर्टिकल लाइंस चूज करने का सच दैट गैप एक का हो। तो इतने बनेंगे वन बाय वन स्क्वायर। अगर बात करें टू बाय टू स्क्वायर की तो पैटर्न इतना अच्छा होता है, इसमें से एक कम कर दो, इसमें से एक कम कर दो, इतने बनते हैं two by two pair, two by two square. दिखा देता हूं कैसे। अब दो का गैप रखना है, ये पहला वे, ये दूसरा वे, ये तीसरा वे, ये चौथा वे। तो चार तरीके हैं दो हॉरिजॉन्टल लाइन चूज करने के जिनमें गैप दो यूनिट का हो। सिमिलरली एक दो तीन, तो तीन आ जाएंगे यहां से। अब अगर बोलूं कि थ्री बाय थ्री कितने बनेंगे, वही पैटर्न कंटिन्यू, इधर एक कम कर दो, इधर एक कम कर दो, इतने बनेंगे थ्री बाय थ्री। फिर इधर एक कम करो, इधर एक कम करो, इतने बनेंगे फोर बाय फोर। इसके आगे जा नहीं पाएंगे बेटा, अगला जीरो आ गया। तो this is your final answer. तो ये पैटर्न आपको याद रखना चाहिए नंबर ऑफ स्क्वायर्स के लिए। Yes of course dark world, see you there बेटा। आहा बेटा जी, अब आ जाओ मिक्सिंग पे। हमने अच्छा खासा एनसीआर को देख लिया, अच्छा खासा देख लिया। अब एनसीआर और आर फैक्टोरियल को मिक्स करना शुरू करते हैं। मिक्सिंग करो इनकी। How many four letter words can be formed containing G that can be daughter से। तो मेरे आगे ये सेवन लेटर्स, एच भी था बीच में, एट लेटर्स बैठे हुए हैं। यहां से फोर लेटर वर्ड बनाना है सच दैट उसमें जी जरूर हो। वैसे तो इस सवाल में बी पार्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहां गलती होती है, राइट, पर ए पार्ट भी चलो देख लो पहले। रेपिटेशन नॉट अलाउड। तो कितने वर्ड बन सकते हैं ताकि जी पक्के से हो, तो सब जॉब बनाओ भैया। आपको मैं, आप रियल लाइफ सोचो भैया, डॉटर से फोर लेटर वर्ड बनाना है, जी तो होना ही चाहिए। तो सबसे पहले क्या करोगे, जी को उठा के कहीं पे रख दोगे। तो जी को उठा के रखने के कितने तरीके हैं, फोर। इसे उठाओगे और या तो यहां या यहां, यहां या यहां रख दोगे। चलो एक जगह रख दिया, उसको पैक कर दिया। अब मेरे पास कितने प्लेस बचे, तीन प्लेस बचे हैं। और मेरे पास कितने कैंडिडेट बैठे हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात कैंडिडेट, सात, पोजीशन तीन। बड़ी नाइंसाफी है। तो जो सात कैंडिडेट थे उनमें से मैंने तीन कैंडिडेट सेलेक्ट किए और उन तीनों को इन तीन जगह पे बिठा दिया। हेंस मेरा फोर लेटर वर्ड बन गया जिनमें जी तो पक्के से बैठा हुआ है। That is the way to do it.
in part one. B part में ये अप्रोच बिल्कुल नहीं लगानी, पी जाओ। जब भी आपका ऐसा सवाल हो कि भैया ये चीज तो आनी ही चाहिए और रेपिटेशन अलाउड है, तो हमेशा वो अप्रोच लगाओ जो सेफ होती है, वो अप्रोच जो यहां भी काम करेगी और यहां भी काम करेगी। सही बताऊं, इसको करने का बेटर वे पता क्या था? Better way, total four letter word इतने बन सकते हैं भैया, चार उठाए और चार सजा दिए, इतने बनते। इनमें से उन वर्ड्स को हटा दो जिनमें जी को यूज नहीं किया गया था, तो जी को काटो, बाकी सात में से चार उठाओ और उनको अरेंज करो। यह है मेथड टू जो कि ज्यादा इंपॉर्टेंट है, it is more important. Total words minus word जिनमें जी नहीं था, तो बचा क्या, जिनमें जी है। And this is the approach जो आपको रेपिटेशन अलाउड में तो मैंडेटरी लगाना है, मैंडेटरी। यहां पे ऑप्शन है जिससे मर्जी करो, बट रेपिटेशन अलाउड में मैंडेटरी है। तो याद रखिए, जब भी रेपिटेशन अलाउड हो और कंस्ट्रेंट लगाओ कि ये चीज तो आनी चाहिए, हमेशा total minus words not containing G, minus कि वो चीज नहीं हुई, हमेशा ऐसे ही करना है, बस पी जाओ। तो टोटल तो बहुत आसान है, रेपिटेशन अलाउड है, eight option eight option eight option eight option, minus G नहीं यूज करना तो जी को हटा दो, seven option seven option seven option seven option. B part को रट लेना, बहुत बच्चे गलती करते हैं, पी जाना इसको तो समझ गए, पी जाना हमेशा टोटल माइनस, हमेशा टोटल माइनस नॉट रिक्वायर्ड ही करना है, हमेशा use complement approach, complement approach. बेटा ये पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा रात को, तो टेंशन मत लो। ओ यार फिटे मुंह, हमेशा यही होता है मुझसे। Use complement approach always, always मतलब मैंडेटरी है, कुछ और सोचना ही नहीं है, ऑलवेज। ठीक है जी, पॉइंट टेकन सर, शाबाश। आज एक और देख लेते हैं। <clears throat> Ten different letters of an alphabet are given, ten letters given है, words with five letters are formed. ठीक है, दस में से पांच लेटर का वर्ड बनाना है। Number of words which have at least one letter repeated, कितनों को ये सवाल पढ़ते ही चमकता है। अच्छा, एटलीस्ट वन रिपीटेड मतलब टोटल माइनस नो रेपिटेशन, कितनों को चमकता है? एटलीस्ट वन रेपिटेशन को मैं कॉम्प्लीमेंट से करूंगा हमेशा। तो बेटा दस में से फाइव लेटर का वर्ड टोटल कितने बनते?
Total ten power five, total word repetition not सब कुछ मिला के टेन पावर फाइव। इनमें से नो रेपिटेशन वाले कितने होंगे भैया? दस में से पांच लेटर पहले उठाइए और फिर उनको अरेंज कर दीजिए, ये होंगे नॉन रेपिटेशन वाले। तो टोटल में से ये माइनस करेंगे तो क्या बचेंगे? जिनमें एटलीस्ट एक रेपिटेशन तो आया ही है। एग्जैक्टली, डरना नहीं था, डरना नहीं था, बस ये समझना था। Got it? तो एटलीस्ट वन हो जाए तो टोटल माइनस नहीं हुआ, ऐसे ही सोचना है हमेशा। एग्जैक्टली। भैया कितने बच्चे बैठे हैं इस समय जिनको ये पता है कि क्या लिखा हुआ है? क्योंकि जिसको ये नहीं पता, मैंने कहा बेटा ये दिल तोड़ दिया तुम्हारा मेरा। गैप और ब्लॉक मेथड के बिना तो जिंदगी बेटा झंड हो जाएगी। <laughs> डर गया सो मर गया। बिल्कुल गैप और ब्लॉक मेथड सबसे इंपॉर्टेंट मेथड है बेटा इस चैप्टर के, जो कि जगह जगह पे काम आएंगे तुम्हारे, बेसिक बेसिक लेवल पे भी, अच्छे लेवल पे भी। कहता सेवन बॉयज और फोर गर्ल्स बैठी हुई हैं, उनको अरेंज करना है रो में such that no two girls are together. पता है सर, वेरी गुड। तो गैप मेथड क्या होता है? जिनको सेपरेट करना है, जैसे यहां पे गर्ल्स को सेपरेट करना है तो उनको बाकियों के गैप में बिठाया जाता है, तभी तो सेपरेट होंगी। तो यानी कि मुझे गर्ल्स को बॉय के गैप में बिठाना है, तो पहले बॉयज को बिठाओ। Seven factorial, three four five six seven, पहले बॉयज को बिठाओ और देखो कि कितने गैप है तुम्हारे पास। तुम्हारे पास आठ गैप हैं। इन गैप्स में लड़कियों को बिठाओ, इन गैप्स में गर्ल्स को बिठाओ, तो गर्ल्स अपने आप अलग अलग हो जाएंगी। तो जिनको सेपरेट करना होता है उनको दूसरों के गैप में बिठाया जाता है। ठीक, तो पहले बॉयज को अरेंज कर दिया, देखा आठ गैप आ गए। भैया मेरे को आठ नहीं चाहिए, मेरे को तो सिर्फ चार स्पेस चाहिए, अवेलेबल आठ आठ बैठे हैं। ओके, इन आठ गैप्स में से पहले चार गैप्स को सेलेक्ट करो, उनको इज्जत दो। क्यों? क्योंकि यहां पे गर्ल्स ने बैठना है। बैठ गई गर्ल्स, बैठ गई गर्ल्स। ठीक, इसे कहते हैं गैप मेथड। तो जिनको सेपरेट करना होता है उनको दूसरों के गैप में बिठाया जाता है। पहले दूसरों को अरेंज करो, फिर गैप्स में इनको सजा दो। बैठो प्रभु बैठो। Then block method, block, all girls are together. अगर कुछ ऑब्जेक्ट ऐसे हैं जिनको एक साथ रखना है तो उनको एक ब्लॉक में रख लीजिए और उसको एक ही ऑब्जेक्ट मानिए। मतलब ये एक, कह लो कि एक बैग बन गया, एक बैग है ये, जहां पे चार जी बैठे हुए हैं। अब क्या करिए, ये चार एक बैग है, इसके अलावा सेवन बी बैठे हुए हैं, तीन चार पांच छह सात।
इसका एक बैग बना दिया और सात बी है। टोटल कितने ऑब्जेक्ट हो गए सर? आठ। इन आठों को अरेंज करिए। मान लो आपने ऐसे अरेंज कर दिया, तीन चार पांच छह सात, मान लो आपने ऐसे अरेंज कर दिया। Now comes important step जो बिगिनिंग में बच्चा पक्के से भूलता है। बेटा जी ये ब्लॉक के अंदर तो आपस में अरेंज हो सकती है ना, अंदर स्टिल they are together, तो यानी कि into four factorial. This is very critical term, बहुत बच्चे बिगिनिंग में इसको मिस कर जाते हैं। तो ब्लॉक के अंदर उनको अरेंज करना बहुत जरूरी है। शाबाश। तो eight factorial into four factorial, जिनको भी एक साथ रखना है उसको एक ब्लॉक मान लीजिए, ये एक ही एलिमेंट माना जाएगा। ये रहे अलग अलग एलिमेंट, टोटल आठ एलिमेंट हो गए। पहले आठों को अरेंज करिए, फिर बैग के अंदर जाके इनको अरेंज करिए। बल्ले बल्ले। Not all girls are together, please make it a point, it is different from no two together. Please इसे दिमाग में रखिए, ये सेम नहीं है। Not all together मतलब एक ही केस है जो आपको हटाना है, और वो कौन सा है? जब सारी लड़कियां एक साथ आ गई थी, यानी कि ब्लॉक में आ गई थी। तो मुझे अगर एक ही केस हटाना है तो टोटल तरीके जो है अरेंज करने के, टोटल तरीके भैया ग्यारह ऑब्जेक्ट है, ग्यारह फैक्टोरियल, उन सभी तरीकों में से वो वाला केस हटा दीजिए जो आपको नहीं चाहिए। मुझे चाहिए ऑल गर्ल्स वाला नहीं चाहिए, तो ऑल गर्ल्स टुगेदर वाला केस हटा दीजिए जो आपने अभी किया था ब्लॉक बना के, अभी किया था ब्लॉक बना के। इसका मतलब होता है not all together. JEE main में इसका एप्लीकेशन आता है, बहुत डायरेक्ट भी आता है कि बारी two families with three members, भैया फैमिली वन में तीन मेंबर हैं और अच्छा फैमिली टू में भी तीन मेंबर हैं और वन फैमिली, ओके फैमिली थ्री में फोर मेंबर है, ठीक है, बिल्कुल family one, family two, family three are to be seated in a row, इनको रो में बिठाना है, ठीक है। In how many ways can they be seated so that the same family members are not separated, यानी कि वो कहना चाहता है कि ये तीनों एक साथ बैठे, ये तीनों एक साथ बैठे और ये चारों एक साथ बैठे। तो भैया तीन ब्लॉक बना दो, तीन ब्लॉक बनाओ, इनको एक साथ रहना है, इनको एक साथ रहना है, इनको एक साथ, जिनको एक साथ रहना होता है उसको एक ब्लॉक में बांध देते हैं। तो तीन ऑब्जेक्ट बने मेरे पास, इन तीनों को अरेंज कर दो। बट अभी फिर से सोहम ने वही गलती की जो मैंने कहा कि बच्चे गलती करते हैं। बेटा जी तीन बन गए, ये क्या बना भैया? ये रहा एक ब्लॉक, ये रहा दूसरा ब्लॉक, ये रहा तीसरा ब्लॉक। और भैया इसके अंदर जो तीन बैठे हैं वो आपस में तो अरेंज हो सकते हैं, इसके अंदर जो तीन बैठे हैं वो तो अरेंज होंगे, और इसके अंदर जो चार बैठे हैं वो तो अरेंज होंगे। यही टर्म भूलते हैं, इसी को हाईलाइट कर रहा था, फिर से तूने गलती की शेरा। अजय बीर ने सही लिखा।
तो ब्लॉक के अंदर अरेंज करना मत भूल जाना, मैक्सिमम बच्चे वहीं पे गलती करते हैं। ये है इसका final answer. Yes exactly B is the right option. ये एक स्टैंडर्ड सा फॉर्मूला है, है ना। कुछ अगर अलाइक हो तो अरेंजमेंट कैसे करते हैं, कितने वेज होते हैं, वो जितने अलाइक होते हैं उसके फैक्टोरियल से डिवाइड कर देते थे, याद है। जैसे कि तुम्हारे पास अगर वर्ड है मम्मी, तो मम्मी को अरेंज करने के कितने तरीके होंगे? टोटल फाइव लेटर थे तो फाइव फैक्टोरियल, बट तीन एम सेम थे तो नीचे थ्री फैक्टोरियल। ऐसे अरेंज है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, टोटल सात लेटर थे तो सेवन फैक्टोरियल, बट उनमें से दो आर सेम थे और दो ए सेम थे तो टू फैक्टोरियल टू फैक्टोरियल से डिवाइड कर दिया। ऐसे ही ये तो ये हो गया जब आप अरेंज कर रहे हो बट उनमें से कुछ ऑब्जेक्ट अलाइक हैं। डायरेक्ट फॉर्मूला, डायरेक्ट सवाल भी आया हुआ है, मिक्सिंग कर दी गई। देखो कंसेप्ट की मिक्सिंग करके JEE मेन में पूछा गया। आपको लेटर एक वर्ड दिया गया, कहता कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं so that vowels never come together, vowels never come together. तो यानी कि जो ई ई हैं इनको एक साथ नहीं आना, इनको सेपरेट करना है। अगर इनको सेपरेट करना है तो बाकी जो चार लेटर हैं उनके गैप में बिठाएंगे, यस और नो। दो कंसेप्ट मिक्स कर दिए, arrangement of like alike object and gap method. तो आपको ई ई को इन चारों के गैप में बिठाना है। तो पहले तो इन चारों को अरेंज करो, four factorial upon two factorial. एक बार अरेंज हो गए तो आपके पास आए पांच गैप। इन पांच गैप्स में दो ई को बिठाना है। भैया प्लेसेस पांच, एलिमेंट दो, नाइन साफी है। तो पहले इन पांच प्लेसेस में से दो प्लेसेस को सेलेक्ट करो जहां पे दोनों ई को बिठाओगे और फिर वहां पे ई को बिठा दो। अब वो क्योंकि अलाइक है तो एक ही तरीका, शाबाश। तो ऐसे बहुत बेसिक बेसिक कंसेप्ट जोड़ के कई बारी JEE मेन में डायरेक्ट सवाल पूछा जाता है, या फिर ऐसे ऐसी चीजें प्रोबेबिलिटी में यूज होती हैं ट्वेल्थ में जाकर। ओए आपस में नहीं लड़ना बेटा, पढ़ने आए हो पढ़ो। मेरे को एक लड़ाई और दिखी ना, मैंने कैमरे में घुस के ना तुमको चुन्नू मुन्नू क्या के उड़ा देना है। The number of seven digit integers, ये JEE मेन में था, बड़ा ही प्यारा सवाल। ऐसे सवाल तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाते हैं और JEE मेन में आजकल ऐसे सवाल काफी आते हैं। The number of seven digit integers with sum of digit equal to ten and formed using one two three only. तो बेटा जी आपको one two three four five six seven, seven digit number बनाना है, यूज सिर्फ वन टू थ्री करना है, पर कंडीशन ये है कि टोटल जो सम ऑफ डिजिट बनेगा वो टेन होना चाहिए। तो यहां पे आप पहले केसेस बनाते हो, राइट। ओ यार पहले मैं इनको टाटा बाय बाय बोलूं, जाओ यार तुम ऐश मारो, हाइड कर दिया, खुश, टाटा बाय बाय होगी। और कोई है जिसको खेलने का मन कर रहा हो बताओ।
पढ़ने आते हो, पढ़ाई करो, क्या तुम लगते रहते हो। आ जाओ तो बेटा जी आ जाओ। तो हम क्या करेंगे, ऐसे यूज करेंगे कि टेन बने। तो हमेशा सिस्टम क्या होता है, पहले सबसे छोटा नंबर लिख लो, सबसे छोटा नंबर लिख लो। अब देखो सम कितना बन रहा है, टेन, तुम्हें कितना चाहिए, सॉरी कितना बन रहा है सेवन, तुम्हें चाहिए टेन। तो बड़े नंबर्स को यूज करना शुरू करो। अगर मैं इसको हटा दूं, अभी कितना बन रहा है सिक्स, तो यहां पे अभी मेरे को फोर लगाना पड़ेगा तो टेन बनेगा, तो फोर तो लगा नहीं सकता, वन टू थ्री अवेलेबल है, इसको भी काटो। अब ये बना फाइव, तो यहां पे दोनों से फाइव बनना चाहिए, तो या तो यहां पे टू और थ्री को यूज करना चाहिए या बस टू और थ्री को यूज करना चाहिए। तो एक पॉसिबिलिटी ये बन गई। अब ऐसे नंबर कितने बनेंगे, टोटल सेवन थे, उनमें से पांच अलाइक थे, तो ये बने नंबर्स जिनमें पांच एक बार, पांच बारी एक आया है और दो और तीन आया है। और पॉसिबिलिटी देखेंगे अब, ये काटा, ये काटा, अब ये भी काटा, अब ये कितने बने चार। मुझे यहां पे कितना बनाना है, छह। तो छह कैसे बन सकता है, या तो टू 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 लगा दूं, राइट, या फिर वन टू थ्री लगाऊंगा तो मुड़ के यही बन जाएगा, तो टू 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 ही बनेगा, राइट, टू टू टू। यहां पे वन टू थ्री लगाऊंगा मुड़ के यही बन जाएगा, राइट, वन टू थ्री। अरे नहीं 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 नहीं, हाँ हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो बेटा ये कितने बन गए सर जी, ये बन गए seven factorial upon four factorial और थ्री फैक्टोरियल, है ना। अब क्या करो, एक और वन काट दो, अब यहीं पे गिन लो, अगर ये भी वन काट देते तो ये कितना बनता थ्री, एक दो तीन चार, इन चार पे बनाना पड़ता सात, राइट, एक दो तीन। अब यहां से बनाना है सेवन। अब सेवन कैसे बनाओगे बेटा, सेवन के लिए यहां पे टू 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 वन, बट वो तो आ चुका है, तीन टू तो आ चुके हैं, थ्री रखोगे तो थ्री वाला भी आ चुका है, तो यानी कि और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। बेटा आप कह रहे हो थ्री टू वन, बेटा समझिए यहां पे आप अरेंजमेंट में चले गए, थ्री टू वन, ये बेटा यही है, राइट। आप ऑर्डरिंग मत देखिए, आप नंबर ऑफ एलिमेंट यूज्ड देखिए, ऑर्डरिंग तो यहां पे हो रही है, समझ रहे हो। तो एक दो एक तीन बाकी सारे वन, ये आ चुका है, तीन दो चार एक ये आ चुका है, ऐसे देखिए बिल्कुल। तो बेसिकली ये दो ही पॉसिबिलिटी है, इनको ऐड कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। इन दोनों पॉसिबिलिटीज को ऐड कर दीजिए तो आंसर आ जाएगा।
Got it sir, exactly. ये सम स्पेशल प्रॉब्लम है जो कि, अ, फॉर्मूला ओरिएंटेड होती है, जो पता होनी चाहिए। डीरेंजमेंट क्या होता है? पहले सबसे पहले ऐसे भेजो कि कोई चीज अपनी जगह पे जाए ही ना। जैसे कि लेटर 1, लेटर 2, लेटर 3, ये पहले का एड्रेस, ये दूसरे का एड्रेस, ये तीसरे का एड्रेस। मैं आपको बोलूं इनको यहां पे अरेंज करना है, कितने तरीके सर? 3 फैक्टोरियल, वेरी गुड। मैं बोलूं कि इनको यहां पे ना ऐसे भेजना है कि कोई भी लेटर अपने एड्रेस पे ना जाए, यानी कि ये यहां पे ना जाए, ये यहां पे ना जाए और ये यहां पे ना जाए। ऐसे कितने तरीके होंगे? इसको कहते हैं डीरेंजमेंट। जैसे कि इसको यहां भेज दिया, इसको यहां भेज दिया, इसको यहां भेज दिया, इसे कहते हैं डीरेंज करना। कोई भी लेटर अपनी सही जगह पे ना जाए, दैट इज कॉल्ड डीरेंजमेंट। इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है ये। इसे मैं सवाल में यूज करके दिखाता हूं आपको, राइट। यहीं पे दिखाता हूं। पहले तीन ऑब्जेक्ट्स को डी रेंज करने के तरीके क्या होते हैं? फैक्टोरियल, जितने डी रेंज करने उनका factorial, then 1 upon 1 minus 1 upon 1 factorial plus 1 upon 2 factorial minus 1 upon 3 factorial, total factorial. Then अंदर क्या आएगा? 1 minus 1 by 1 plus 1 by 2 1 by 3 plus minus alternate चलता रहेगा। सर इसमें ये दो टर्म तो हमेशा कटेंगी, हाँ कटेंगी, हमेशा कटेंगी, बट एक सिमिलर, एक सिमेट्री के लिए लिखा जाता है, एक सिमेट्री के लिए लिखा जाता है। तो आपका आंसर क्या बनेगा? ये तो कट गया, इसको अंदर लेके गए, 3 factorial upon 2 factorial minus 3 factorial upon 3 factorial, तो आंसर आ गया 3 माइनस 1 दैट इज 2। ऐसे दो तरीके हैं तीन ऑब्जेक्ट्स को डी रेंज करने के। आओ एक आधा सवाल तुमको 4 के लिए भी कराता हूं। Find number of derangement of 4 letters, same formula use करिए, क्या बन जाएगा? टोटल का factorial, then 1 minus 1 by 1 factorial plus 1 by 2 factorial minus 1 by 3 factorial plus 1 by 4 factorial, plus minus plus minus चलता रहेगा एंड ये हमेशा कटेंगे। अब इस 4 फैक्टोरियल को अंदर ले जाइए, you get your answer. This is called derangement. थोड़ा सा चेंज करता हूं, how many ways are there such that एक लेटर अपनी सही जगह पे चले जाए। अब ये सवाल थोड़ा टेढ़ा हो गया, 4 लेटर 4 एड्रेस, कहता है एक लेटर सही जानी चाहिए, बाकी तीनों गलत जानी चाहिए। मान लो मैं लेटर 1 को सही भेज देता हूं तो एल वन चल गया ए वन पे, ये तीनों यहां पे डी रेंज होने के तरीके तो पता ही मेरे को, तीन ऑब्जेक्ट्स को डी अरेंज करने के तरीके तो मैंने पिछली स्लाइड पे भी देखे हैं, अभी इतने बन गए। यस, एल वन को भेजा सही जगह पे और बाकी तीनों को डी रेंज कर दिया। सेम नंबर ऑफ वेज आते अगर मैं एल टू को भेजता सही जगह पे और बाकी तीनों को डी रेंज करता। सेम तरीके आते जब मैं एल थ्री को सही भेजता और बाकी तीनों को गलत भेजता, यानी कि 4 इंटू दिस।
फॉर एग्जाम्पल एन है तो एन फैक्टोरियल माइनस वन करेंगे तो अभी आंसर समझ नहीं आया। अरे नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं होता शरॉन। डी थ्री टू है पर डी फोर जो है वो थ्री फैक्टोरियल नहीं होता ना बेटा, डी फाइव जो है वो फोर फैक्टोरियल नहीं होता, ऐसा मत कर देना, गलत कह रहे हो। तो यहां से ही ऐसा बना, ठीक। आई शाबाश। सर आपने ये सेशन कल क्यों नहीं लिया? शेड्यूल तो कल पे था बेटा, कल कोई टेक एरर आ गया था, मैं आया था, सेशन शुरू किया था, वो अब्रप्टली बंद हो गया और वो दोबारा शुरू नहीं हुआ, इस करके आज ले रहा हूँ, ठीक। Yes, then comes dictionary problem, ये तो आप सबने पढ़ी होंगी, रैंक बताओ, राइट। इसके कुछ शॉर्टकट्स भी आते हैं, वो आपका मन है सीख लीजिए, मैं इसका प्रोसीजर बताऊंगा, राइट। तो कहते हैं इसका लेटर का, इस सूरत वर्ड का डिक्शनरी में रैंकिंग बताइए, रैंकिंग कैसे की जाती है। पहले तो अपनी हेल्प के लिए इन सूरत को जो लेटर्स हैं इसको ऑर्डर में लिख लीजिए। सबसे पहले ए आता है, फिर आर आता है, फिर एस आता है, फिर टी आता है, फिर यू। ये इनका अल्फाबेटिकल ऑर्डर है अगर हम लिखें, राइट। तो कहता हमने इन पांच लेटर को डिक्शनरी में बिठा दिया है, बताइए कि सूरत जो है वो कौन से नंबर पे आएगा। <laughs> आ जाइए, सुनिए कैसे करते हैं। यहां पे सबसे पहले आप ए से शुरू करेंगे, डिक्शनरी में सबसे पहले वर्ड ए के शुरू होंगे। अब क्या मेरा ए मुझे चाहिए यहां पे? नहीं चाहिए, तो ए से जितने भी वर्ड बनते हैं वो आपको क्रॉस करने पड़ेंगे। ए से कितने वर्ड बनेंगे? आर एस टी यू, इन चारों को यहां पे अरेंज करते जाइए, वो सारे वर्ड्स आपको क्रॉस करने पड़ेंगे। लव you to शेरा, वो सारे क्रॉस करने पड़ेंगे। क्रॉस करने के बाद ए की जगह पे आएगा आर। क्या आर आपको चाहिए? नहीं सर, मुझे सूरत यानी कि एस चाहिए। तो आर से जितने वर्ड बनेंगे वो सारे आपको रखने पड़ेंगे। भैया ये चारों यहां पे अरेंज होंगे, तो इन सबको क्रॉस करना पड़ेगा। तो इतने वर्ड और आ गए। इसके बाद अब थोड़ा गेम चेंज होगा, ध्यान से देखना। इसके बाद यहां पे आया एस। जैसे ही, अब ध्यान से सुनना, जैसे ही तुम्हारा लेटर मैच कर जाएगा आपको इमीडिएटली इस पे डब्बा मार के ब्लॉक कर देना है और अगले पे आ जाना है। अब यहां पे आ जाना है, अब इसको देखना ही नहीं है। तो यहां पे सबसे पहले क्या आएगा सर? ए आएगा। क्या आपको ए चाहिए? नहीं सर, मुझे यू चाहिए। तो ए से जितने वर्ड बनते हैं सारे क्रॉस करने पड़ेंगे। ए से कितने वर्ड बनेंगे? Three places, three factorial. अब आपका एस तो क्लोज हो चुका है, अब यहां पे ए के बाद क्या आएगा? सर ए के बाद आएगा आर। क्या आपको आर चाहिए? नहीं सर, मुझे यू चाहिए। तो बेटा आर के साथ जितने वर्ड बनेंगे वो आपको गिनने पड़ेंगे, क्रॉस करने पड़ेंगे। थ्री फैक्टोरियल। लो भैया, आर के बाद क्या आएगा? सर आर के बाद एस, ओ एस आ नहीं सकता, एस यूज हो चुका है। सर फिर टी आएगा। क्या आपको टी चाहिए? नहीं सर, तो टी से जितने वर्ड यहां बनते हैं आपको क्रॉस करने पड़ेंगे। टी के बाद आएगा वो दिन जो आप वेट कर रहे थे। टी के बाद आएगा यू। जैसे ही लेटर मैच कर गया बेटा जी ब्लॉक कर दो, अब इसकी बारी खत्म। अब आ जाइए इधर, अब इधर आ जाइए, समझ गए? अब यहां सबसे पहले क्या आएगा? ए आएगा। जैसे ही लेटर मैच कर जाए ना, आपको उसे ब्लॉक करके अगली प्लेस पे फिर से सेम प्रोसीजर शुरू कर देना है। क्या मुझे ए चाहिए? नहीं सर, तो ए से जितने वर्ड बनेंगे गिनिए। ए के बाद क्या आएगा? सर जी आर आएगा। क्या आर चाहिए? यस सर। जैसे ही फिक्स हो गया आर चाहिए था तो इसको कर दीजिए ब्लॉक और आ जाइए अगली प्लेस पे। सबसे पहले क्या आएगा? ए। सर जी ए ही चाहिए था, तो यहां तो अब टी ही बचा है, तो यानी कि one. That is a step by step by step method of finding dictionary rank. बच्चे गलती करते हैं जब यहां पे रेपिटेशन आ जाता है। मेरे पास पांच लेटर है, स्मॉल का रैंक पूछा गया है। बच्चे यहां पे रेपिटेशन एल जो है ना उसकी वजह से गलती करते हैं। ध्यान से देखो, सबसे पहले ए आएगा। ए से कितने वर्ड बनेंगे भैया? एल एल एम एस, जितनी तरीके से अरेंज हो जाएंगे, four factorial upon two factorial. A के बाद यहां पे क्या आएगा? एल आएगा। एल से कितने वर्ड बनेंगे ये ध्यान दीजिए, एल से कितने बनेंगे? यहां बचा ए एल एम एस, ये चारों डिस्टिंक्ट है, तो ये आपस में कितने तरीके से अरेंज होंगे? Four factorial. एल के बाद क्या आएगा? एम आएगा। एम से कितने वर्ड बनेंगे? एल एल ए एस। अब दो अलाइक बैठे हैं तो four factorial upon two factorial. शाबाश। इसके बाद आएगा वो दिन जो आप वेट कर रहे थे, एस आ गया। अब आपने एस को कर दिया ब्लॉक। अब आ जाइए अगले प्लेस पे। सबसे पहले क्या आएगा? सर ए आएगा। कितने वर्ड बनेंगे ए के साथ? सर एल एल एम बैठा है तो three factorial upon two factorial.
अब ए के बाद यहां पे क्या आएगा सर? एल आएगा। यहां पे अब क्या बैठा हुआ है? यहां बैठा है एम, एल और ए, सारे अलग अलग हैं, तो थ्री फैक्टोरियल। फिर यहां पे क्या आएगा सर? एम आएगा। जैसे ही एम आया भैया जिंदगी बन गई, ब्लॉक ये मैच कर चुका है। अब यहां सबसे पहले क्या आएगा? ए। सजी जिंदगी बन गई, ब्लॉक, हमें ए ही चाहिए था अगला। फिर क्या आएगा सर? एल, एल, तो one. That is the way to do this question, dictionary problem, जब आप रैंक ढूंढ रहे हैं और लेटर रिपीट कर रहे हैं। ब्लॉक कब कर देना बता चुका हूं। उसके बाद यहां पे देख लीजिए क्या अवेलेबिलिटी है, उसका अरेंजमेंट यहां पे लिखना है। That is the way to do it. शाबाश। Divisor, sum of divisor, exponent and prime का आपका एक्सपोनेंट, ये कैसे किया जाता है? बहुत स्टैंडर्ड वैरायटी होती है, सुन लीजिए। कहता है टू पार फोर, थ्री पार टू, फाइव पार थ्री के डिवाइजर्स पे कमेंट करिए कितने डिवाइजर हैं। तो लॉजिक क्या है, इसका कोई भी डिवाइजर जो है वो टू पार ए, थ्री पार बी, फाइव पार सी का होगा, इस टाइप का होगा। तो बेसिकली आपको ये देखना है मैं कितने तरीके से इसको वैल्यू दे सकता हूं, इसको वैल्यू दे सकता हूं और इसको वैल्यू दे सकता हूं। तीनों को वैल्यू देने के बाद डिवाइजर बन जाएगा। तो बेटा जी ए के पास कितनी ऑप्शन है? पहला सवाल कह रहा हूं, ए के पास कितनी ऑप्शन है? सर पांच ऑप्शन है, जीरो, वन, टू, थ्री या four. Do you all agree? A को मैं जीरो, वन, टू, थ्री, फोर रख सकता हूं, तब तक वो इससे छोटा है तो डिवाइजर रहेगा। बी के पास कितने ऑप्शन है? सर थ्री, जीरो, वन, टू, ये तीन वैल्यू दे सकता हूं, तब तक ये पावर छोटी रहेगी तो ये डिवाइजर रहेगा। सी के पास कितनी ऑप्शन है? सर फोर, जीरो, वन, टू या थ्री कह सकता हूं, तब तक ये पावर छोटी रहेगी तो ये डिवाइजर रहेगा। तो ए बी सी को वैल्यू दे दी तो यानी कि मेरा डिवाइजर बन गया। सब जॉब वन, ए को वैल्यू दो, सब जॉब टू, बी को वैल्यू दो, सब जॉब थ्री, सी को वैल्यू दो। तो ये आपके नंबर ऑफ डिवाइजर आ गए। बी पार्ट कुछ भी नहीं है, प्रॉपर डिवाइजर होता है टोटल डिवाइजर्स माइनस वन, ओके। जो नंबर इटसेल्फ होता है ना उसको हटाना होता है, बाकी सारे proper divisor. Number of even divisor, अब ये प्यारा सवाल बन गया, इजी पर प्यारा कहूंगा, क्यों? यही करना है, बट ए को ध्यान देना है कि ए को जीरो नहीं ले सकते। इवन डिवाइजर यानी कि टू तो बैठा होना चाहिए, तो ए के पास कितने ऑप्शन है? या तो वन बने या टू बने या थ्री बने या फोर बने। बी और सी के पास कोई लोचा नहीं बेटा। बी क्या क्या बन सकता है? जीरो, वन या टू, और सी क्या क्या बन सकता है? जीरो, वन, टू या थ्री।
आगे नज़ारे, ये आगे आपके इवन डिवाइजर। तो इस हिसाब से नंबर ऑफ डिवाइजर निकाले जाते हैं। बट ये नया नहीं है, नया इसे अगला सवाल है जो बच्चों के लिए नया होता है नॉर्मली, उन्होंने ज़्यादा पढ़ा नहीं होता, और वो है सम ऑफ ऑल डिवाइजर। कहता है इसके जितने भी डिवाइजर हैं जो आप पीछे कैलकुलेट करके हटे हैं, जो आप पीछे, अनन्या अब इधर ध्यान दो, जो आप पीछे कैलकुलेट करके हटे हैं उनका सम बताइए। भैया पागल हो जाएंगे। इसके टोटल डिवाइजर कितने थे? Five into three into four, कितना हो गया? सिक्सटी शायद। इन सभी का सम बताइए। तो पहली बात तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, फॉर्मूले से आंसर निकालेंगे और फिर मैं आपको उसका लॉजिक दे दूंगा। इसके अगर सारे डिवाइजर का सम निकालना है तो कैसे निकाला जाता है? टू की पावर फोर तक सारे ऐड करिए, मल्टीप्लाइड बाय थ्री की पावर टू तक सारे ऐड करिए, मल्टीप्लाइड बाय फाइव की पावर थ्री तक सारे ऐड करिए। This is your answer. Obviously आप चाहो तो सीधे वैल्यू लिख के मल्टीप्लाई कर दो, अगर ज़्यादा बड़ी पावर हो तो जीपी का फॉर्मूला लगा लेते हैं, जीपी है प्रॉपर कुछ नहीं है। तो this is your answer. अब मैं दे रहा हूं लॉजिक, लॉजिक बड़ा ही प्यारा है, ध्यान से सुनना, कैंट लॉजिक है। एक काम करिए, जब इन ब्रैकेट्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो मैं कह रहा हूं इसको मल्टीप्लाई करते वक्त जितनी भी टर्म्स बनेंगी बेसिकली वो सारी टर्म्स इसके डिवाइजर ही होंगी। देखो जब ये मल्टीप्लाई होंगे, ये इससे मल्टीप्लाई होगा, इससे मल्टीप्लाई होगा, यस, तो क्या टर्म बनी? Two power zero into three power zero into five power zero, जो कि इसका डिवाइजर है। फिर ये इससे मल्टीप्लाई होगा, इससे मल्टीप्लाई होगा, क्या टर्म बनी? Two power zero into three power one into five power zero, इसी का डिवाइजर है। फिर ये इससे मल्टीप्लाई होगा, इससे मल्टीप्लाई होगा, फिर से डिवाइजर बनेगा। रैंडमली बना लो यार, ये ना इससे मल्टीप्लाई हुआ, फिर इससे मल्टीप्लाई हुआ, तो two power two, three power two, five power two उसका डिवाइजर है। सबको नजारे आ गए, सबको नजारे आ गए, यस हितेश, सबको नजारे आ गए। तो बेसिकली आप जब इस ब्रैकेट्स को ओपन करोगे तो सारे जो डिवाइजर थे ना वो एडिशन में आ जाएंगे, product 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 add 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 सारे अपने आप आ जाएंगे। एग्जैक्टली। तो that is how this formula is made. Exponent का डायरेक्ट फॉर्मूला होता है जो कि अभी आपको याद रखना है, उसमें अभी ना घुसो तो बेटर है, याद रखना। एक्सपोनेंट का मतलब क्या होता है?
ये एक नंबर लिखा गया है, इसमें टू का एक्सपोनेंट कितना है फाइव, थ्री का एक्सपोनेंट कितना है टेन, यही होता है एक्सपोनेंट। तो सवाल में कहता फिफ्टी फैक्टोरियल में टू का एक्सपोनेंट बताइए, यानी कि जब मैं फिफ्टी फैक्टोरियल को ऐसे लिखूंगा प्राइम फैक्टराइजेशन में तो ये कितना आएगा, ये पूछा गया है। सवाल समझ आ गया? जब 50 फैक्टोरियल को प्राइम फैक्टराइजेशन में लिखूंगा तो 2 की कितनी पावर आएगी, ये आपसे पूछा गया है। सवाल ये है, और इसका मेथड बिल्कुल डायरेक्ट है, बिल्कुल डायरेक्ट। आंसर क्या होता है? ये रहा n फैक्टोरियल और ये रहा p प्राइम। तो n, n उठाना है, n डिवाइड बाय p का greatest integer plus n divide by p के स्क्वायर का greatest integer plus n divide by p के क्यूब का ग्रेटेस्ट इंटीजर। ऐसे चलते जाओ चलते जाओ चलते जाओ, एक टाइम बाद आपको रियलाइज होगा कि अब तो ये जीरो बन गया, अगला जीरो है, अगला बनेगा 50 डिवाइड बाय 64, वो पॉइंट समथिंग है, तो उसका जिंट बन गया जीरो। बस यही आपका आंसर है। 25, ये बन गया 12, ये बन गया 6 और ये बन गया 2 3 3, 16 है भाई नीचे 3 और वो बन गया 1। ये आपका आंसर आ गया 37 43 47। तो कहता जब इसको फैक्टराइज करोगे ना 2 की पावर 47 आएगी। एक सवाल और देख लो, बी पार्ट, और चला गए, यही देख लो। 3 का एक्सपोनेंट कैसे आएगा, 50 बाई 3 का जिंट, 50 बाई 3 स्क्वायर का जिंट, 50 बाई 3 क्यूब का, 50 बाई 3 पावर 4। यहां से देखो चीजें जीरो बन गई, तो बस ये आपका आंसर आ गया। अब एक चीज का जवाब तुम दोगे, जो हमने पहले दो पार्ट में कर लिया है उसके मुताबिक आपका 50 फैक्टोरियल जब ओपन किया जाएगा प्राइम फैक्टराइजेशन में तो 2 की पावर 47 आएगी, 3 की पावर 22 आएगी एंड सो ऑन, बाकी भी होंगे। अब हमने दो के निकाले हैं। तो अगर मैं सवाल पूछता कि 50 फैक्टोरियल में, सोच के जवाब देना, अगर मैं सवाल पूछता कि 50 फैक्टोरियल में 6 का एक्सपोनेंट कितना आएगा तो बताओ चैट में जरा, 50 फैक्टोरियल में 6 का एक्सपोनेंट कितना आएगा बताओ।
सर 22 आएगा। यहां से देखो 6 का एक्सपोनेंट 22 आएगा। 2 पार्ट 22 को 3 पार्ट 22 से मल्टीप्लाई करूंगा तो 6 पार्ट 22 बनेगा। उससे बड़ी पावर नहीं बन सकती 6 की, उससे बड़ी पावर नहीं बन सकती। और ऐड करी जा रहे हैं, मैं पिटाई कर देनी पुत्र, मैं पिटाई कर देनी है। 3 पार्ट 22 बैठा है, इससे बड़ी 3 की पावर अवेलेबल नहीं है, तो 6 की पावर 22 से बड़ी कैसे आ जाएगी? कैसे आ जाएगी बताओ जरा, है? 3 की पावर मैक्सिमम 22 बैठी है, तो 6 की पावर 22 से बड़ी कैसे आ जाएगी, राइट? तो आंसर आएगा 22। 2 और 3 में से जो छोटी वाली पावर होगी वो आएगा 6 का एक्सपोनेंट, क्योंकि 6 के एक्सपोनेंट में 2 और 3 की पावर का कम होगा, तो जो छोटी पावर है वो दोनों में जुड़ेगी और 6 की पावर बन जाएगी। ओके, तो ये आगे आ ही गया। सर्कुलर अरेंजमेंट बचपन से पढ़ते आ रहे हो, एन माइनस वन फैक्टोरियल होता है, राइट? पर अगर सर्कुलर अरेंजमेंट में आप clockwise and anti clockwise same गिनना चाहते हो, जैसे कि फूल की माला, फूल की माला के इधर से देखोगे इधर से देखोगे, देखने में अलग अलग दिखेगी बट है तो एक ही माला, तो उस केस में डिवाइड बाय 2 हो जाता है। सवाल कैसे बनते हैं इसके? सवाल इसके ऐसे बनते हैं। इसका अच्छा सवाल बताने के लिए आपको इसका लॉजिक पता होना चाहिए कि एन माइनस वन फैक्टोरियल आता क्यों है। तो अच्छे सवाल पे जाने से पहले एक बेसिक सवाल देख लो। Out of 10 beads of different colour how many necklace can be made, जिनमें 4 बीड हो डिफरेंट कलर के। तो मेरे पास 10 कलर के बीड पड़े हैं, इनमें से 4 बीड उठा के मेरे को नेकलेस बनाना है। तो पहले मैं 10 में से 4 बीड उठा लूंगा, फिर उसका नेकलेस बना दूंगा। N minus one factorial divide by two किया क्योंकि नेकलेस था, क्योंकि नेकलेस था। अब यहाँ पे ना फॉर्मूले काम कर जाते हैं क्योंकि बेसिक सवाल है, बट जहां पे सवाल थोड़ा अच्छा हो जाएगा वहां पे मुझे इस फॉर्मूले का लॉजिक पता होना चाहिए, why n minus one factorial, वरना मैं अच्छा सवाल कर ही नहीं पाऊंगा। तो सुनिए why n minus one factorial. मान लीजिए रेड ब्लू ग्रीन 3 बॉल्स पड़ी हैं मेरे पास, मुझे सर्कल पे बिठाना है, तो क्यों 2 फैक्टोरियल वेज है, 3 फैक्टोरियल क्यों नहीं है? और वहीं पे अगर मैं इन तीनों को रो में बिठाता हूं तो क्यों 3 फैक्टोरियल आता है? सुनिए मेरी बात, ये रही 3 सीटें। यहां पे आप कहेंगे आर को बिठाने के कितने तरीके हैं तुम्हारे पास? 3। भैया पहली सीट पे आ जा, या दूसरी पे आ जा, या तीसरी पे आ जा। बिल्कुल सही बोला। सोचिए बताइए, यहां पे आर को बिठाने के कितने तरीके हैं सर्कल में? सर्कल में आर को बिठाने के कितने तरीके हैं?
तीन नहीं है। क्यों भैया? रो में ना ये सीट नंबर वन थी, ये सीट नंबर टू थी, ये सीट नंबर थ्री थी, जिस करके आर के पास तीन ऑप्शन आए कि मैं पहली सीट पे जाऊं, दूसरी पे जाऊं या तीसरी पे जाऊं। सर्कल पे कुछ वन टू थ्री है ही नहीं, सब कुछ ही सेम है। Do you agree? There is no starting point, there is no ending point. कितनों को नजारे आए पहले ये बताओ। सर्कल में there is no starting point, यहां पे ये स्टार्टिंग था, ये एंडिंग था, हेंस हम कह पाए कि आर के पास तीन ऑप्शन है। यहां पे स्टार्टिंग और एंडिंग है ही नहीं। तो जब स्टार्टिंग और एंडिंग है ही नहीं तो आर के पास एक ही तरीका है, जहां मर्जी बिठा दो सब बराबर है। मान लो मैंने आर को यहां बिठा दिया, तो वो कहते ना जहां हम खड़े हो जाएं लाइन वहीं से शुरू होती है। बेटा ये आर आपका अमिताभ बच्चन है, ये यहां बैठा तो इसने नाम दिया, ये कहलाएगी सीट वन। और अब यहां से काउंटिंग शुरू हो गई, इसको सीट टू कहा गया, इसको सीट थ्री कहा गया। हेंस जब मैंने बी को बिठाने की बात की तो बी के पास दो ऑप्शन आए, क्योंकि अब नंबरिंग हो चुकी है, तो बी के पास दो ऑप्शन और बचा हुआ जी के पास एक ऑप्शन। इसलिए n minus one factorial आता है, क्योंकि जो सबसे पहला होता है उसके पास एक ही ऑप्शन होता है, n option नहीं होते। और सुनिए मेरी बात, ज्यादा घैंट बात जो वो ये है जिससे अच्छे सवाल बनेंगे। सर्कल पे जब एक जना भी बैठ जाता है तो बेटा जी नंबरिंग हो चुकी है। मैं कहना यह चाह रहा हूं, जब रेड बैठ गया था ना, तो उनके बाद इन दोनों को बिठाने के लिए मैं सिंपल टू फैक्टोरियल लगा रहा हूं, सिंपल टू फैक्टोरियल, क्योंकि अब नंबरिंग हो चुकी है। तो अगर मैं इसको दिमाग में रखूं और इस सवाल पे फोकस करूं, सवाल कहता इन how many ways, पहले मैं अगला कराना चाहूंगा B part, in how many ways six boys and four girls can be arranged so that no two girls are together. अब ध्यान से देखना, तो बेटा मेरे को पता है जिनको सेपरेट करना होता है उनको गैप में बिठाना होता है, तो मुझे गर्ल्स को गैप में बिठाना है, तो पहले मैं बॉयज उठाऊंगा। तो यहां पे छह बॉयज को बिठा दो, एक दो तीन चार पांच छह, छह बॉयज को बिठाने के फाइव फैक्टोरियल वेज। अब बारह असली पॉइंट ध्यान से सुनना, छह बॉयज को बिठाने के मेरे पास आगे पांच फैक्टोरियल वेज। अब जब गर्ल्स को बिठाओगे एक दो तीन चार पाँच छः, छः गैप है। मेरे को कितने गैप चाहिए? चार। इन चार गैप्स में जब मैं गर्ल्स को बिठाऊंगा तो उसके वेज फोर फैक्टोरियल होंगे, थ्री फैक्टोरियल नहीं, क्योंकि बेटा जी गर्ल्स के बैठने से पहले बॉयज बैठ चुके हैं, यानी कि सीट्स की नंबरिंग हो चुकी है। Now no more N minus one factorial. चमका। इसी करके मैं बता रहा था कि अच्छा सवाल करने के लिए लॉजिक समझना जरूरी है। शाबाश, इसको जरूर रिपीट करिएगा। ये तो आसान है, ऑल गर्ल्स टुगेदर, तो सारी गर्ल्स को एक ऑब्जेक्ट मान लीजिए और ये रहा छह बॉयज, तो एक ऑब्जेक्ट ये रहा, छह ये रहे। इन सातों को सर्कल पे बिठाओ। सर जी बिठा दिया। बिठाने के बाद B B B B B कितने हैं भैया? छः, एक दो तीन चार पाँच छः, और ये रहा जी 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 जी। अब मुझे जवाब देना चैट में बिल्कुल सही। मैंने इसको ब्लॉक माना और ये छः बॉयज़ थे, टोटल सेवन ऑब्जेक्ट थे, ओ सॉरी सेवन ऑब्जेक्ट थे, इनको सर्कल पे बिठा दिया, सिक्स फैक्टोरियल। अब जब मैं यहां पे अंदर इन गर्ल्स को अरेंज करूंगा तो क्या आप समझते हैं कि फोर फैक्टोरियल लगाऊंगा मैं, थ्री फैक्टोरियल नहीं लगाऊंगा, क्योंकि सर्कल पे नंबरिंग हो चुकी है। शाबाश अनन्या, बहुत बढ़िया, thank you Islam, God bless you Islam. Debate नाम कैसे रखते हो खतरनाक वाले भाई गॉड, बहुत बढ़िया। बस ये कंसेप्ट सीखना था, सीख ले तो नज़ारे आगे सर्कल में और तुम कहीं नहीं फंसोगे, आगे आ जाओ। Then comes last topic of this chapter, distribution of object. बहुत प्यारा टॉपिक है डिस्ट्रीब्यूशन। बस यही समझना होता है how is it different from arrangement, how is it different from arrangement. और ये मैं आपको अभी सवाल के थ्रू सिखाऊंगा। पहले फॉर्मूला सीख लो। जब आपको एन चीज़ों को एम लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना होता है तो नंबर ऑफ वेज होते हैं एम पार एन। इसको याद करने का तरीका बहुत आसान है। मान लो आपको तीन चीज़ों को चार लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है तो फोर पार थ्री, जो नीचे रखा है वो नीचे आएगा, जो ऊपर रखा है वो ऊपर आएगा, बस यही है। और ये तो आप जानते हो देने वाला हमेशा बड़ा होता है, तो जो तीन चीज़ें देने वाली हैं वो ऊपर आएंगी, ऐसे याद किया जाता है। अब मैं आपको एक सवाल के थ्रू इसका फर्क समझाता हूं। क्या हाल है पार्थ? आओ, डिस्ट्रीब्यूशन को समझना है पहले, ये बता रहा हूं। सवाल कहता है in how many ways five distinct chocolate can be distributed among five four student. C one, एक मिनट ओए, हाँ, C one, C two, C three, C four, कितनी है भैया? पाँच, बहुत ज़्यादा है भैया। और कितने बच्चे हैं? चार बच्चे हैं। वन, चलो टू थ्री फोर।
आंसर आपने बिल्कुल सही दिया। अब उसको थोड़ा मीनिंग समझ लो। Student one, student two, student three, student four. भैया जहां तक तो फॉर्मूले की बात है, सवाल बहुत आसान है। फोर पावर फाइव, जो नीचे है वो नीचे रहेगा, जो ऊपर है वो ऊपर आ जाएगा। मजे में, क्या बात है, ग्रेट। अब सुनिए बात मेरी, डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है? It is like मेरे पास पांच चॉकलेट है, मेरे आगे चार बच्चे बैठे हैं, उनको बांटनी है, तो मैं जिसको मर्जी जितनी मर्जी दे सकता हूं। Certainly different from arrangement. Arrangement में हर एक जगह पे एक एक ऑब्जेक्ट जाता है। डिस्ट्रीब्यूशन में जहां पे जितने मर्जी भेज दो तुम्हारी मर्जी है। मेरा दिल किया मैंने सारी चॉकलेट पहले स्टूडेंट को दे दी, बाकी तीन देखते रह गए। मेरा दिल किया मैंने ये वाली तीन इसको दे दी, ये दो इसको दे दी, ये दोनों देखते रह गए। These all are distributions. तो जिसको जितनी मर्जी दे सकता हूं। The difference between distribution and arrangement is, arrangement में हर एक जगह पे एक एक ऑब्जेक्ट जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन में जहां पे मर्जी जितने मर्जी जा सकते हैं। That is the difference. निकाला कैसे जाता है बेटा जी? पहले सेम मेरे आगे पांच चॉकलेट है, चार बच्चे बैठे, मैं कैसे बांटूंगा? पहला उठाऊंगा चॉकलेट और सोचूंगा किसको दूं, तो पहले चॉकलेट के पास चार ऑप्शन है। फिर दूसरा उठाऊंगा, सोचूंगा किसको दूं, फिर से चार ऑप्शन है, क्योंकि जिसको पहले दी थी उसको भी दे सकता हूं, भाई मेरी मर्जी है। ऐसे करते करते इन सब में चार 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 ऑप्शंस हैं, तो four into four into four into four into four, that is a way to think about it. अब जरा बी पार्ट को देखिए। In how many ways three distinct chocolate can be distribute among कितने? Four student. डराने के लिए अब ऊपर कम कर दिया गया, नीचे ज्यादा कर दिया गया, पर डरना नहीं है यार। अगर मेरे पास तीन चॉकलेट हैं और चार बच्चे हैं, डजंट मीन कि मैं डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकता, कर सकता हूं। एक दो भूखे रह जाएंगे, देखते रह जाएंगे, रह जाएंगे, क्या करें अब जिंदगी में, सबको खुश थोड़ी कर सकते हैं। अब आता है C part and this is the most interesting one, इसको ध्यान से समझो। If in how in आना ओए, in how many ways three chocolates can be distributed among four students such that no student gets more than one chocolate. तो बेटा जी चॉकलेट मेरे पास दो तीन थी, स्टूडेंट चार थे, कहता है ऐसे दो कि किसी को भी एक से ज्यादा नहीं दे सकते। तो प्राइमरीली आप पहले इन चारों में से कोई तीन स्टूडेंट सेलेक्ट करोगे जिनको चॉकलेट मिलने वाली है, और उन तीनों को एक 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 चॉकलेट दे दोगे। जब तुम तीन जगहों पर एक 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 चॉकलेट दे रहे हो, it is an arrangement. यही तो फर्क होता है ना डिस्ट्रीब्यूशन अरेंजमेंट में, जब एक जगह पे एक ही आ रहा है तो it's an arrangement. तो इन तीनों को जब यहां पे अरेंज करूंगा तो आया थ्री फैक्टोरियल। तो ये फोर्थ पार्ट जो है, बस ये समझ लिया तो आपको डिस्ट्रीब्यूशन और अरेंजमेंट के रिश्ते नाते क्लियर हो जाएंगे। शाबाश।
Formation of group. Distribution में जब कॉन्स्ट्रेंट आएंगे तो वहां पे हमें फॉर्मेशन ऑफ ग्रुप की जरूरत पड़ती है। कॉन्स्ट्रेंट कैसे होते हैं भैया? इसको दो मिलने चाहिए, इसको तीन मिलने चाहिए, ऐसे कॉन्स्ट्रेंट आ जाते हैं। खुला नहीं रहता कि मर्जी है आपकी, ना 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 ना, कॉन्स्ट्रेंट आ गए तो वहां पे फॉर्मेशन ऑफ ग्रुप का कॉन्सेप्ट आता है। तो फॉर्मेशन कैसे होती है सुनिए। मान लो मेरे पास m plus N object है और मैं उनको ना दो बच्चों में बांटना चाहता हूं, एक को m देना चाहता हूं, एक को n देना चाहता हूं। तो मैं क्या करूंगा, पहले ना दो बैग बना लूंगा, एक में m रख दूंगा, एक में n रख दूंगा और फिर वो बैग आगे दे दूंगा। तो ये जो बैग बनाए ना, इसे कहते हैं फॉर्मेशन ऑफ ग्रुप। इसके तरीके कितने होते हैं? टोटल का फैक्टोरियल डिवाइड बाय अलग अलग का फैक्टोरियल। जैसे कि अगर टोटल पंद्रह टॉफीज पड़ी हैं, मैं दो बच्चों में बांटना चाहता हूं, एक को दस, एक को पांच, तो पहले मैं क्या करूंगा, पहले इन पंद्रह के दो बैग बना लूंगा, दो पाउच बना लूंगा, एक पाउच में दस डाल दूंगा, एक में पांच डाल दूंगा। तो ये जो दो बैग बनाए, ये दो बैग बनाने के तरीके कितने हैं? इतने। और अगर कुछ बैग्स, तो ये ये भी लिख लो एक अगले पे, अगर वाली स्टेटमेंट <laughs> ये लो, थ्री फैक्टोरियल, फाइव फैक्टोरियल, सेवन। तो ये आगे बैग बनाने के तरीके जिसको हम कहते हैं ग्रुप फॉर्मेशन। तो ग्रुप्स कुछ और नहीं, वो पाउच ही हैं जो बना रहे हैं हम। अगर किसी में सेम आ गए, जैसे को यहाँ पे बारह को तीन बैग में डालना था, बारह को पांच बैग में डालना था, तो क्या करना है बेटा जी, पहले तो फॉर्मूला सेम रहेगा, यानी कि three factorial, three factorial, six factorial. फिर जितने बैग्स में सेम नंबर ऑफ एलिमेंट है उतना फैक्टोरियल एक और आ जाएगा। अगला देखिए, बारह factorial upon two factorial, two factorial, two factorial, तीन बार आ गया, फिर three factorial, three factorial, right. अब जितने बैग्स में नंबर ऑफ एलिमेंट सेम है उतना फैक्टोरियल और आएगा। जितने बैग्स में नंबर ऑफ एलिमेंट सेम है उतना फैक्टोरियल और आएगा। <clears throat> ये है number of ways of making those bags. समझ गए? आओ सवालों में लगा के दिखाता हूं। छह डिस्टिंक्ट बुक्स पड़ी हैं मेरे पास जिनको कि राम श्याम गोपाल में बांटना है। In how many ways it can be done such that, कहता है राम को एक बुक मिलनी चाहिए, श्याम को दो बुक मिलनी चाहिए, गोपाल को तीन बुक मिलनी चाहिए। कॉन्स्ट्रेंट समझ आ गया? इतने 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 मिलने चाहिए। तो सबसे पहले क्या करेंगे, आप छह को तीन बैग्स में डिवाइड कर देंगे, एक में एक बुक, एक में दो बुक, एक में तीन बुक। इसके कितने तरीके हो गए? Six factorial upon one factorial, two factorial, three factorial. ये रहा सब जॉब वन। यहां पे आपने तीन बैग बना लिए, एक बैग एक बुक का, दूसरा बैग दो बुक का, तीसरा बैग तीन बुक का। अब इन तीन बैग्स को जरूरत के मुताबिक आगे देना है।
जरूरत क्या कहती है कि ये राम को देना है, ये श्याम को देना है, ये गोपाल को देना है, यानी कि आगे हैंड ओवर करने का तरीका एक ही है। शाबाश। बी पार्ट को देखिए, इसी का ही, इसी को दोबारा बता रहा हूं। बी पार्ट देखिए, कहता अपना नाम नहीं बताए, ये बोला one gets three books, one gets two book and another gets one book. तो मेरे पास छह बुक्स पड़ी हैं, तीन में बांटनी है। कहता है ऐसे बांटो कि किसी एक को तीन मिलनी चाहिए, किसी दूसरे को दो मिलनी चाहिए, किसी तीसरे को एक मिलनी चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं अपने पास तीन बैग बना लूंगा। एक बैग में एक बुक है, दूसरे बैग में दो बुक है, तीसरे बैग में तीन बुक है। ये रहे मेरे तीन बैग, तीन बैग। अब ये मुझे राम, श्याम और गोपाल को देने हैं सच that एक एक बैग जाए। अब ध्यान सुनो, एक एक बैग तीन जगह पे जाना है, तो it is nothing but arrangement. कितनों को नजारे आए? तीन बैग थे, तीन जनों को देने थे, थ्री फैक्टोरियल। आओ सी पार्ट देखो, ये नजारेदार है, बहुत नजारेदार। Ram gets four books while Shyam and Gopal gets one book each. तो पहले तो सिक्स को तीन बैग्स में तोड़ा, एक चार का, एक एक का, एक एक का। Six factorial, four factorial, one factorial, one factorial, तो लिखना वन ही है। और ये दो बार आया है तो दो फैक्टोरियल। अब मेरे पास तीन बैग बन चुके हैं बेटा जी, तीन बैग ऐसे। अब सुनो, अब इनको जरूरत के मुताबिक आगे देना है। चार वाला बैग तो फिक्स है कि राम के पास जाना है, तो चार वाला बैग तो राम के पास ही जाएगा। अब ये दोनों बैग जाने हैं श्याम और गोपाल के पास, टू फैक्टोरियल। आए नजारे, एक बुक एक बुक, एक श्याम के पास जानी, गोपाल के पास जानी है, टू फैक्टोरियल। बिल्कुल अगर यहां पे नाम स्पेसिफाइड होता तो बेटा सवाल यही बन जाता, तो यहां पे वन आता कि भैया ये राम को देना है, ये श्याम को, ये गोपाल को देना है। फिर तो एक ही तरीका है कि भैया ये बैग तेरे पास, ये बैग तेरे पास, ये बैग तेरे पास। बट उसने कहा एक को ये बैग दो, एक को ये बैग दो, एक को ये बैग दो, तो थ्री फैक्टोरियल आ गया, क्योंकि अब बैग्स भी अरेंज होंगे, बैग्स भी अरेंज होंगे। शाबाश। इसी का अच्छा वर्जन क्या बन जाता है, इसी का अच्छा वर्जन क्या बनता है, God bless you. In how many ways eight passengers can be divided in three carriages such that आठ पैसेंजर्स को तीन कैरेजेस में डालना है, बेसिकली तीन जगह पे डिस्ट्रीब्यूट करना है। अगर तो कोई कंडीशन ना होती ना तो आंसर आता थ्री पार एट, सवाल खत्म। आठ बंदे तीन जगह पे डिस्ट्रीब्यूट करने हैं, थ्री पार एट।
कंडीशन आ गई, each carriage contain at least 2 passenger. अब सोचो 3 जगह पे डालना है, किसी भी जगह 2 से कम नहीं जाना चाहिए, यानी कि आपको 8 को पहले 3 बैग्स में डिवाइड करना पड़ेगा, फिर वो बैग आगे भेजने पड़ेंगे। तो कोई भी बैग 2 से छोटा नहीं होना चाहिए। तो या तो 2, 2 और 4, या तो ऐसे बैग बनाओ, या फिर 3, 3 और 2 बनाओ। और देख लो कोई तरीका नहीं बनेगा जहां पे कोई भी बैग 2 से छोटा ना हो। तो आओ पहले इसको देखो, मैंने बनाए 3 बैग जिनमें 2, 2 और 4 बैठे हुए हैं। इतने तरीके से 3 बैग बने अभी तक, सिर्फ ग्रुप्स बन गए हैं। अब इन 3 बैग्स को 3 कैरेजेस में डालना है, हर एक कैरेज में एक एक bag. Just an arrangement, just an arrangement. And similar way से यहां पे भी आ गया 3 फैक्टोरियल, 3 फैक्टोरियल, 2 फैक्टोरियल, ये दोनों सेम थे तो 2 फैक्टोरियल इंटू 3 फैक्टोरियल। <laughs> शाबाश। इसे कहते हैं डिस्ट्रीब्यूशन विद कॉन्स्ट्रेंट। तो कॉन्स्ट्रेंट हमेशा कैसा आएगा कि इतने इतने एलिमेंट जाने चाहिए, तो आप उतने उतने एलिमेंट के पहले ग्रुप बनाते हो, फिर उनको जितनी जगह पे भेजना है वहां पे अरेंज करते हो। अगर भेजने वक्त बोला हो कि इसको यहीं जाना है तो अरेंज करने की जरूरत पड़ती नहीं, इंटू 1 लिखते हैं। बट अगर बोला हो कि एक यहाँ चला जाए, एक वहाँ, एक यहाँ, तो अरेंज कर देते हैं। क्रिस्टल क्लियर हो गया सर, वेरी गुड। अब बी पार्ट इसका बड़ा क्या है बेटा, no carriage is empty, no carriage empty. Reason being, इसको करने के 2 तरीके हैं और पहला वाला थोड़ा सा लेंदी है। भैया 8 को 3 बैग में तोड़िए, कोई भी बैग खाली नहीं होना चाहिए। तो या तो मैं 1 1 6 रखूं, या फिर मैं 1 2 5 करूं, मतलब ऐसे बहुत सारे तरीके बन जाएंगे। या मैं 2 2 4 कर दूं, या मैं 3 3 2 कर दूं, मतलब कोई भी बैग खाली नहीं होना चाहिए। ऐसे 3 बैग बनाने में जान लगेगी, समझ रहे हो, ऐसे 3 बैग बनाने में जान लग जाएगी। बात तो सही है। अभी एक और बनेगा 1 4 3, तो ये बहुत लेंदी हो जाएगा। और, और वाला बहुत छोटा है, और वाला ध्यान समझना, अरे नहीं अनन्या कुछ भी ना बोलो यार। 8 पैसेंजर्स को 3 जगह पे डिस्ट्रीब्यूट करना है, 3 डब्बों में डालना है, कोई भी डब्बा खाली नहीं होना चाहिए। इसे कहते हैं, नाम तो बड़ा हाई फाई है, इंक्लूजन एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, बट कुछ नहीं है, A union B union C की बात कर रहा हूं मैं। ध्यान से सुनना, मैं कह देता हूं मेथड 1 मेथड 2।
मैं कहता हूं ए क्या है, जब मेरा जो पहला वाला वो था कैरेज वो खाली रह गया, फर्स्ट कैरेज एम्प्टी, ये मैंने कह दिया मेरा ए है, और एम्प्टली बना दिया मैंने, ठीक है। बड़ा प्यारा मेथड है, ध्यान सुन लो। सेकंड कैरेज एम्प्टी को मैंने बी कह दिया और थर्ड कैरेज एम्प्टी को मैंने सी कह दिया। ये सिर्फ तब लगाना है जब ये वाले केसेस बहुत ज़्यादा बन जाएं तो इसको लगाना है। वही बता रहा हूँ, जॉन ड्रू शॉर्टकट ही बता रहा हूँ, तो ध्यान से देखो, आपको ये पूछा गया है, ट्राई टू सी, यही बोला गया है। पहला कैरेज एम्प्टी नहीं होना चाहिए एंड दूसरा कैरेज एम्प्टी नहीं होना चाहिए एंड तीसरा कैरेज एम्प्टी नहीं होना चाहिए। यस, तो ये क्या बन गया, total minus N of A union B union C. Total तो बहुत ही आसान है, आठ लोगों को तीन जगह पे डिस्ट्रीब्यूट करना है, थ्री पार एट। और N of A union B union C बहुत आसान है यार, N A plus N B plus N C minus दो दो का इंटरसेक्शन, ये सबको याद है ना फॉर्मूला, बचपन से पढ़ते आ रहे हो। ऐसे दो दो का माइनस होगा फिर तीन का ऐड होगा। हाँ सर ये तो याद है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, पर सर ये बहुत बड़ा नहीं बन गया? ओ नहीं, नहीं बना। क्यों? क्योंकि ये तीनों सेम आने वाले हैं। कैसे? अरे एन ऑफ ए क्या है भैया, ऐसे तरीके जहां पे पहला कैरेज एम्प्टी है, यानी कि तुमने आठों बंदे सेकंड और थर्ड में डिस्ट्रीब्यूट किए थे, टू पार एट। बोलो आए नजारे। ऐसे कितने तरीके हैं जहां पे पहला कैरेज एम्प्टी है, यानी कि पहले कैरेज में कोई नहीं गया, तो तुमने आठों को सेकंड थर्ड में डिस्ट्रीब्यूट किया, two power eight. N of B क्या है, सेकंड कैरेज एम्प्टी है, यानी कि तुमने आठों बंदे पहले और तीसरे में भेज दिए, two power eight. N of C क्या है, टू पार एट। तो ये क्या बन गया, three into two power eight. Similarly ये, ये और ये, ये भी तीनों सेम। क्यों? ए इंटरसेक्शन बी क्या है, ए इंटरसेक्शन बी भैया पहला कैरेज एम्प्टी एंड दूसरा कैरेज एम्प्टी होना चाहिए, यानी कि आठों को तीसरे में भेज दिया। ये तो एक ही तरीका हुआ, आठों बंदे तीसरे में जाओ। बी इंटरसेक्शन सी क्या है भैया, दूसरा एम्प्टी है तीसरा एम्प्टी है, यानी कि सारे पहले में भेज दिए, एक तरीका। तो थ्री इंटू वन। और बेटा जी वो जो A intersection B intersection C है वो तो जीरो है, तीनों कैरेज एम्प्टी होने चाहिए, इसका तो कोई तरीका ही नहीं है। आठ बंदों को तीन कैरेज में भेजना है और तीनों कैरेज एम्प्टी हो जाएं, A intersection B intersection C, ये तो हो ही नहीं सकता। आंसर आ गया आपका, क्या कहते हो, मज़ा आ गया? आंसर तो आ गया, मज़ा भी आया। Three power eight minus three into two power eight.
सॉरी माइनस वो प्लस हो गया, प्लस थ्री। इसे कहते हैं इंक्लूजन एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। इसे तब लगाना है जब यहां पे ये आ जाए कि यार केसेस बहुत बन रहे हैं, एटलीस्ट एक एलिमेंट तो जाना चाहिए, कोई कैरेज एम्प्टी नहीं होना चाहिए, तो इसको ऐसे किया जाता है। इसको समझने में जोर लगेगा, मैं यहाँ रिपीट लिख रहा हूं, अभी आपको फील आएगी बट अभी समझने में टाइम लगेगा। इसे सेशन के बाद टाइम देना अगर इसका वाकई फायदा लेना चाहते हो, ठीक। अच्छा सवाल है ये, ये बहुत आसान होता है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अलाइक ऑब्जेक्ट, अगर सारे ऑब्जेक्ट अलाइक है तो कितने तरीके हैं? कितनों को बैगर्स मेथड आता है बता दो, कितनों को बैगर्स मेथड आता है? गॉड ब्लेस you शेरा। मेरे पास पांच रुपए थे, मेरे आगे तीन बैगर्स खड़े थे, तीनों फुल ऑन एफर्ट मार रहे थे। अब मैं ये पांच रुपए कितने तरीके से बांट सकता हूं, डिस्ट्रीब्यूट कर सकता हूं? फर्क क्या आया? पहले अभी जो पढ़ रहे थे वहां पे जो एलिमेंट डिस्ट्रीब्यूट किए जा रहे थे वो डिस्टिंक्ट थे। अभी क्या है, पांचों एलिमेंट सेम है, ये पांचों एक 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 रुपए का सिक्का है, एक एक रुपए का सिक्का है। तो ये आ गया डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अलाइक ऑब्जेक्ट। अब यहां पे लॉजिक में फर्क क्या पड़ेगा? लॉजिक में फर्क ये पड़ेगा, पहले जब एलिमेंट डिस्टिंक्ट थे तो ये किसके पास गया, इसके पास या इसके पास, ये अलग अलग चीजें थी। अब ये मैटर नहीं कर रहा कौन सा किसके पास गया, भैया कितने गए ये मैटर कर रहा है। इस बंदे को ये वाला एक रुपया मिले या ये वाला एक रुपया मिले, दोनों सेम ही है, उसको एक रुपया मिला है। Got my point? God bless you Ayan, got my point? तो अब मैटर ये नहीं कर रहा कि कौन सा मिल रहा है, मैटर ये कर रहा है कितने मिल रहे हैं। This is called distribution of alike object. पहले फॉर्मूला बता देता हूं, फिर उसका थोड़ा लॉजिक बता देता हूं, फिर सवालों की वेरिएशन। फॉर्मूला कुछ नहीं होता, इसे कहा जाता है एन कि कितने ऑब्जेक्ट्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है, इसे कहा जाता है आर कितने ऑब्जेक्ट कितनों में डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो फॉर्मूला होता है N plus R minus one C C R minus one, N plus R minus one C R minus one. N क्या है, कितनों को डिस्ट्रीब्यूट करना है। ओके, मैं ये भी बता देता हूं इसका सवाल पूछा कैसे जाएगा। सवाल इस लैंग्वेज में पूछा नहीं जाएगा, सवाल पूछा जाएगा x plus y plus z equal to five, find number of integral solutions, ऐसे पूछा जाएगा। और कंडीशन दी होगी कि एक्स वाई जेड जो है ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो है। Yes sir I know that, very good. जो नहीं नो करते, एक्स जो है बेटा ये बैगर वन है, वाई जो है बैगर टू है, जेड जो है बैगर थ्री है, तीनों को टोटल मिला के फाइव मिलने हैं। कितने तरीके से मिल सकते हैं वही आपका नंबर ऑफ सॉल्यूशंस है।
मैंने ये दिया बैगर वन को, ये दिया बैगर टू को और ये दिया बैगर थ्री को। It is one solution, X is two, Y is one, Z is two. Yes sir, make sense. Integral solution special लिखा हुआ क्यों? आधा रुपया नहीं दे सकते, पौना रुपया नहीं दे सकते, या तो एक मिलेगा या दो मिलेंगे, so on. Greater than equal to zero लिखा गया क्यों? हो सकता है किसी को कुछ ना मिले तो जीरो भी पॉसिबिलिटी है। यस सर, इसे कहते हैं बैगर्स मेथड या डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अलाइक ऑब्जेक्ट। सवालों की अगर बात करें तो ऐसे बहुत सारी वेरिएशंस बनती हैं। ये सारी वेरिएशन मैं एक ही जगह पे करवा रहा हूं, सारा कंसेप्ट चमक जाएगा। सुनो, जैसे बताऊंगा वैसे करना। अगर तो कोई कॉन्स्ट्रेंट हो ही ना, कॉन्स्ट्रेंट नहीं मतलब X Y Z simple greater than to zero लिखा हुआ है, तो आप कह देंगे भैया एन है मेरा टेन, आर है मेरा थ्री, तो आंसर आ गया twelve C two, N plus R minus one C R minus one. इसमें कोई पंगा नहीं, कुछ सोचना ही नहीं। अब थोड़े थोड़े पंगे पड़ने शुरू होंगे। भैया ये पहला भिखारी कहता मैं एक रुपया तो लेके जाऊंगा कम से कम, पहला भिखारी अड़ गया है। तो जब कोई अड़ जाता ना, पहले उसको शांत कर दो। यहां से एक रुपया निकाला, इसको दे दिया। एक रुपया देने के बाद अब ये शांत हो गया। मैंने एक रुपया निकाल के पहले पहले भिखारी को दे ही दिया, तो दस का बचा नौ। पर अब मेरे कॉन्स्ट्रेंट खत्म हो गए, अब ये greater than equal to zero हो गया। लगा दो formula, n plus R minus one C R minus one. एक बार दोबारा देखो, दोनों अड़ गए जिद्दी। पहला भिखारी कहता मैं दो रुपए तो लेके जाऊंगा, जो मर्जी हो जाए कम से कम, और दूसरा भिखारी कहता कम से कम एक रुपया तो लेके जाऊंगा। तो पहले इनको शांत करो, दो रुपए निकालो इसको दे दो, एक रुपया निकालो इसको दे दो, तो टोटल कितने बचे? सात, तीन तो दे दिए। तो सवाल जो है अब इसमें रिड्यूस हो गया जहां पे कॉन्स्ट्रेंट सारे खत्म हो गए। कॉन्स्ट्रेंट खत्म होने का मतलब है कि greater than equal to zero हो गया, greater than equal to zero हो गया। बस ये पॉइंट समझना है सबको, चमक गया पॉइंट। भिखारियों को पहले शांत करना है, यानी कि ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो पे लाना है, और फिर सवाल पे फॉर्मूला लगा देना है। और शांत करने के लिए कुछ पंगे लेने, कॉइन उठा के इनके यहाँ पे रख देने हैं। तो seven plus three minus one C three minus one, खत्म, फिनिश्ड, नड़ाक ठड़ाक ठड़ाक। <laughs> ओके, अब अगला देखो, अब ये भिखारी अलग ही है, x greater than to minus two, यानी के भाई ये कहता मेरे से ले लो दो रुपए, कहता मेरे से ले लो, राइट। जैसे कि लायन नूब आया है, कहता सर मैं दिलदार भिखारी है, आप मेरे से दो रुपए ले लो, बट मैं भीख लेके जाऊंगा, भीख मैं मांगूंगा, राइट, यस। तो बेटा जी ये कहता दो मेरे से ले लो पर भीख मैं मांगूंगा, मैं रहूंगा भिखारी, तो इससे पहले दो रुपए ले लो। तो ये कितने बन गए? बारह, दो ले लिए इससे, ये बन गए बारह।
अब दूसरा भिखारी कहता मैं एक रुपया तो लेके ही जाऊंगा, तो बारह में से एक रुपया मैंने दूसरे भिखारी को दे दिया, तो मेरे पास बचे ग्यारह रुपये। पर ऐसा करने के बाद मेरे कॉन्स्ट्रेंट सारे खत्म हो गए। मैं कहा बल्ले बल्ले बल्ले, कॉन्स्ट्रेंट खत्म। एक्स से दो ले लिए, वाई को एक दे दिया, अब सारे कॉन्स्ट्रेंट खत्म हो गया। Very good. एक भिखारी और भी आया अभी मेरे यहाँ पे, चलो टाटा बाय बाय ओके। बड़ी टौर से कह रहा था, हम पर क्या कुछ कह रहा था, हम ये कर देगा वो कर देगा, कुछ तो कह रहा था भाई अपना, मैं नाम भी नहीं पढ़ रहा, क्यों इज्जत देनी। भाई के पास पावर है, भाई ने मारा डिलीट, हाइड कर दिया, भाई मुड़ के चैनल पे आ ही नहीं पाएगा। तो भूल जाते हैं ये भाई का सेशन है भैया, ये कोई ऐसा सेशन नहीं जहाँ पे कोई कुछ कर नहीं सकता। ये भाई खड़ा है सामने भैया, तो कोई यहाँ पे कुछ टाइम पास करेगा तो भाई इसको गायब कर देगा। आ जाओ तो बेटा जी eleven plus three minus one C three minus one, ओए भाई गॉड। चलो प्यारे प्यारे पेड कैंडिडेट्स होते हैं, इनको भी तो खेलना होता है, आपस में टाइम पास करना होता है। मेरे को अपनी क्लास में ना वही exactly sir Z greater than zero, ओए कहाँ पे था, ओ sorry sorry, thank you very much, thank you very much. यहाँ पे एक छोटी सी गलती हो गई, यहाँ से हमने जेड पे ध्यान नहीं दिया। ओ हो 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 हो, यहाँ पे जेड लिखा है greater than equal to zero, greater than zero लिखा है, ग्रेटर देन जीरो यानी कि greater than equal to one हो गया। भैया इंटीजर है, जीरो से बड़ा है यानी कि वन या वन से बड़ा है, तो यहाँ पे भी कॉन्स्टेंट था। तो बेटा जी फिर तो एक्स से दो ले लिए, वाई और जेड को एक एक दे दिया, तो मुड़ घिड़ के यहाँ पे टेन रहा, सिस्टम सेम रहा और कॉन्स्ट्रेंट कोई नहीं था। मैं कहा ऐसे थे बेटा भिखारी, ये कहता दो लेके ही जाऊंगा, ये दोनों कहते हैं हम एक एक नहीं सॉरी, ये कहता है मैं दो रुपये दे के भी चला जाऊंगा, ये एक एक लेके जाने वाले थे, दो लिए, इनको एक एक दे दिया, इनको शांत कर दिया पहले, मस्त खत्म। अब तो क्या ही है, ten plus R minus one C three minus one, पटाख। गॉड ब्लेस you साहिल, शेरा शाबाश। अब ये सवाल थोड़ा अच्छा है, वाई और जेड शांत बैठे हैं। अब ये जो है ना, ये ये बहुत सिद्धांत वाला भिखारी आ गया, सिद्धांत हाई है भाई, अपनी वैल्यूज बहुत हाई है। कम से कम एक रुपया लेके ही जाऊंगा, तीन से ज्यादा मैं नहीं लूंगा, तीन पे आके अपना कोटा फुल है आज का, डन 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 डन। अब ऐसे भिखारी का ध्यान कैसे रखें जब दोनों साइड पे बाउंड लग जाएं, इसमें आपको केस बनाने हैं भैया। या तो मैं इसको एक रुपया दूंगा ये शांत हो जाएगा, या मैं इसको दो रुपये दूंगा ये शांत हो जाएगा, या मैं इसको तीन रुपये दूंगा ये शांत हो जाएगा। ना ये इससे कम लेता है ना ये इससे ज्यादा लेता है। अगर मैंने इसको एक रुपया दे दिया, मेरा सिस्टम क्या बन गया, y plus z equal to nine. एक रुपया एक्स को दे दिया मैंने, अब एक्स बाहर बैठा ठंडा हो गया। या मैं एक्स को टू कह दूंगा, अगर दो रुपये दे दिए तो y plus z equal to eight, या मैं एक्स को थ्री कह दूंगा तो y plus z equal to seven. Do you all अंडरस्टैंड। अगर सिद्धांत आ जाए, सिद्धांत से मेरा मतलब ये है कि बेटा मैं इसे आगे भी नहीं जाऊंगा, इसको तो बहुत आसान था बट इसको समझने के लिए दिमाग लगाया, इसे आगे भी नहीं जाऊंगा। तो क्या किया हमने, केस बना दिए, तो एकदम मजा आ गया, सब समझ आ गया। ग्रेट। अब केस सोल्यूशन निकाल दो यार, ये बन गया nine plus two minus one C two minus one, eight plus two minus one C two minus one, seven plus two minus one C two minus one. उफ, ये उसूल, ये आदर्श। <laughs> अगर मज़े लेने हैं तो एक काम करना, इसको एक और तरीके से करके देखना। ओ सॉरी, अगर मज़े लेने हैं बाकी ज़िंदगी में, इसको सॉल्व करना जब कॉन्स्ट्रेंट ये है कि x greater than equal to one बोल दिया, x greater than equal to one, और फिर इसे सॉल्व करना जब x को ग्रेटर देन इक्वल टू फोर बोल दिया, ठीक है जी, और फिर इन दोनों का सब्ट्रैक्शन देखना और मजे लेना। ये है वो सारे सोल्यूशन जब x one से बड़ा था, ग्रेटर देन इक्वल टू वन था। ये है वो सारे सोल्यूशन जब x greater than equal to four था। मैंने कहा कि इतने नंबर ऑफ सोल्यूशन में से ये हटा दो तो तुमको थोड़ा मजा आएगा, देखना करके। अच्छा, अब यहां पे मल्टीपल आ गया, फंस गए भैया। हमको सिंपल सिंपल पता था, एक्स वाई जेड ये देखने आते थे, अब ये टू एक्स आ गया, इसका क्या करें? मतलब आप ऐसा समझ लीजिए कि ये भिखारी ऐसा है जो कहता मैं इवन में लूंगा, या तो जीरो लूंगा, या दो लूंगा, या चार लूंगा। टोटल वैल्यू की बात कर रहा हूं, टोटल वैल्यू की बात। ये अलग ही भिखारी है, मैथमेटिकल भिखारी है अपना, राइट। ये कहता मैं ऐसे ही चलूंगा। तो इसमें क्या करना है, इसमें फिर से आपको केस ही लेना पड़ेगा, इस पर डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं लगेगा क्योंकि कंस्ट्रेंट ऐसा है। तो आप कहेंगे भैया या तो x को जीरो लेंगे, या x को वन लेंगे, या x को टू लेंगे, या x को थ्री लेंगे। थ्री से आगे जा ही नहीं सकता क्योंकि टोटली सिक्स है। अगर x को जीरो लिया है तो y plus z equal to six बन जाएगा, अगर x को वन लिया है तो y plus z equal to four बन जाएगा। x one लिया तो ये टू बना, उधर जाके फोर बना दिया। अगर x को टू लिया है तो y plus z equal to two बन जाएगा। अगर x to है तो ये बना फोर, उधर जाके बन गया टू, और इस केस में y plus z equal to zero. इनके सॉल्यूशंस निकाल के ऐड करेंगे, कैंट काम खत्म। अंश कहता सर ये सेशन सफिशिएंट है या जो आपके लास्ट साल के मैराथन थे सात आठ आठ घंटे के वो देखने हैं? बेटा ये आपकी जरूरत पे डिपेंड करता है। अगर आपको बिल्कुल यहां से लेके बिल्कुल यहां तक जाना है स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज, तो लास्ट ईयर का मैराथन देखिए बेटा।
पर अगर आप इस चैप्टर को अगर पढ़ चुके हैं और आप ब्रॉडली एक बार पूरी थ्योरी, पूरे एग्जाम्पल दोबारा देखना चाहते हैं, मे नॉट बी कि बिल्कुल यहां से यहां हो, यहां से शुरू हो रहा होगा, यहां तक जा रहा होगा, तो आपके लिए सफिशिएंट है। समझ गए? जो चीज़ आठ घंटे में कराई है बेटा तीन में सेम नहीं होगी, बट हाँ मैं ये कह सकता हूँ कि तीन में सारे कंसेप्ट कवर कर दूंगा, एक ऐसी वैरायटी कवर कर दूंगा जो स्टैंडर्ड आनी ही चाहिए। बाकी तो यार कैसे कंपेयर कर सकते हैं ना। गॉड ब्लेस यू। तो बेटा जी अब तो सवाल क्या है, six plus two minus one seven C one, ये बन गया four plus two five C one, ये बन गया थ्री सी वन, ये तो वन ही है, तो ये आपके सोल्यूशंस आ गए। लव यू टू शेरा, गॉड ब्लेस यू। इस हिसाब से नंबर ऑफ सोल्यूशन निकालते हैं। अगर आपने ये एफ पार्ट तक समझ लिया ना, आपको इस सवाल की कोई वैरायटी डरा नहीं सकती, बिल्कुल ही डरा नहीं सकती। हमने भिखारियों का पूरे आदर्श देख लिए हैं, असूल देख लिए हैं, मैथमेटिकल भिखारी देख लिए हैं। ऐसा सवाल भी आ चुका direct, total number of three digit numbers whose sum of digit is ten. कहता थ्री डिजिट नंबर कितने हैं जिनका सम ऑफ डिजिट टेन होता है। ट्राई टू सी, अगर पहला डिजिट x है, दूसरा डिजिट y है, तीसरा डिजिट z है, तो प्राइमरीली वो आपसे ये पूछ रहा है कि इसके कितने सॉल्यूशन होते हैं where x is greater than equal to one और y z पे कोई कॉन्स्टेंट नहीं है। क्या कहते हो, एंजॉय करोगे? समझ गए हो? उसी सवाल का थोड़ा लैंग्वेज चेंज कर दिया। ऐसे थ्री डिजिट नंबर कितने होंगे जिनका सम ऑफ डिजिट टेन है, तो भैया सम ऑफ डिजिट टेन होना चाहिए। ये पहला भिखारी, ये दूसरा भिखारी, तीसरा भिखारी, टोटल दस रुपए लेके जाएंगे। बट जो पहला भिखारी है उसको कम से कम एक रुपया चाहिए, क्योंकि अगर वो जीरो रह गया तो ये थ्री डिजिट नंबर नहीं बन पाएगा। और ये तो तुम्हें अब अच्छे से आता ही है। मैं कहा एक रुपया देके शांत करो, तो nine plus three minus one eleven C two. O Shera, love you very much, God bless you. ठीक है, अरे शाबाश। तो आपका आंसर आ गया इलेवन सी। ओए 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 ओए, जल्दी कर दी मैंने, तुमने शेरा के चक्कर में यार गलती करा दी सवाल में, शेरा के चक्कर में गलती करा दी यार, क्या करते हो। एक बड़ा इंपॉर्टेंट केस तो माइनस किया ही नहीं। ए, ये रहा, ये केस माइनस ही नहीं किया जोश जोश में आके, ऐसे नहीं करना चाहिए ना यार। कौन सा केस माइनस नहीं किया मैंने बेटा जी? जब मैं इसके सॉल्यूशन निकाल रहा था तो इसका एक सॉल्यूशन ये भी आया होगा कि मैंने इसको नाइन लिया होगा, इसको ज़ीरो लिया होगा, इसको ज़ीरो लिया होगा। डू यू ऑल एग्री? एक सॉल्यूशन ये भी आया होगा। हाँ सर आया तो होगा।
इस सोल्यूशन में प्रॉब्लम आ गई। प्रॉब्लम क्या आ गई बेटा जी? एक्स जो था एक रुपया पहले ही खा के बैठा हुआ था, अब आपने उसको नौ और दे दिए, तो ये क्या बन गया? टेन। टेन तो नहीं आ सकता ना, यस और नो? चलो जी टाटा करते हैं इस बच्चे को भी, फिर से नाम बदल के आ गए, फिर से नया अकाउंट, नया अकाउंट बना लेते हैं बाईगोड खेलने के लिए। वो समझ आया? ये प्रॉब्लम हो गई क्योंकि एक्स टोटल वैल्यू टेन बन गई एक्स की, है ना जी। तो जल्दी जल्दी हम उसको स्किप करके, तो आपको ये वाला पॉइंट हटा देना था। तो विद that आज का सेशन होता है ख़त्म, बल्ले बल्ले टाटा बाय बाय हो गई, है ना भाई, ग्रेट। तो with that it's a time से good bye, God bless you all. Do like share and subscribe. अभी कभी अभी यार पंद्रह बीस तो बढ़ाई दो लाइक, ठीक है। एंड uh, अभी और समय नहीं लेंगे, टाइम काफ़ी हो ही चुका है। तो भैया भागो फटाफट, अपने थोड़ा रेस्ट ले लो, फिर मुड़ के तैयारी तुम्हें पढ़ना है, फिर से तैयारी करनी है। जो जो आज सवाल किए, जो जो अच्छे वाले सवाल लगे जहाँ पे रिपीट लिखा उनको ज़रूर रिपीट करिएगा, क्योंकि अभी मैंने बताया ये मेरी नॉलेज है, आपकी नॉलेज तब बनेगी जब आप इसको खुद करेंगे, right. So with that bye bye, God bless you. खूब सीखो, खूब एंजॉय करो और एक दूसरे की मदद करते रहो, specially academically. Bye bye, love you very much बेटा।